हेलो बच्चों, welcome है आप सभी का। मैं doctor Ayush Pareek, team biology CLC Sikar से। तो बच्चों, DCM की जो सीरीज हमारी चल रही है उसके अंदर आज हम डिस्कशन करेंगे मेजर का। कौन से नंबर का मेजर है? थर्ड नंबर का मेजर है, जिसमें जूलॉजी का जो पोर्शन है वो मैं डिस्कस करूंगा। इस मेजर की खास बात यह है कि ये मेजर पूरा की पूरा नए NEET पैटर्न पर बेस्ड है। नए NEET पैटर्न का मतलब कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो पूछे जाएंगे हर सब्जेक्ट में से, उसमें कितने पूछे जाएंगे? 50 नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाएंगे फिजिक्स में से, केमिस्ट्री में से भी 50 पूछे जाएंगे, बॉटनी में 50 पूछे जाएंगे और जूलॉजी में भी कितने पूछे जाएंगे? 50 पूछे जाएंगे। अब इन 50 क्वेश्चंस को दो सेक्शन में डिवाइड कर दिया गया है, section A, section B. Section A में आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और सेक्शन बी में, सेक्शन ए में आपको 35 नंबर के जो क्वेश्चंस हैं, 35 नंबर्स जो है क्वेश्चन वो मिलेंगे और सेक्शन बी में आपको 15 क्वेश्चंस मिलेंगे। सेक्शन बी में केवल आपको आपकी मनपसंद 10 क्वेश्चंस को क्या करना है, सॉल्व करना है। तो चलिए पेपर का डिस्कशन करते हैं। उम्मीद है कि आप सभी का पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। NCERT based total NEET pattern पर यह पेपर था। कुछ पॉइंट्स एनसीईआरटी के आसपास, जैसे NEET में भी कई बार होता है कि एग्जैक्ट एनसीईआरटी का नहीं आता, बट कहीं ना कहीं एनसीईआरटी उससे रिलेटेड बात करती है, तो इस तरह का ये पेपर पूरा की पूरा डिजाइन किया गया है। आप गुरुनीति के वीडियोस देख रहे होंगे लगातार, DCM आप दे ही रहे हैं और फिजिक्स इको के टेस्ट आपने दिए हैं, तो आपकी तैयारी बहुत स्ट्रांग हो गई होगी। तो इसी कॉन्फिडेंस के साथ, ताकि आने वाला जो NEET का एग्जाम है उसमें आपकी बेहतरीन रैंक आए और आपको देश की सबसे अच्छी मेडिकल कॉलेज मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं पेपर का डिस्कशन। सेक्शन ए की बात कर रहे हैं, देखिए कितने नंबर हैं, 140। खास बात क्या है, 35 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। ये ध्यान रखना, multiple choice means single correct की बात यहां पर होगी, है ना। All questions are compulsory to attempt, सारे क्वेश्चंस को सही करना जरूरी है और आपको सही क्वेश्चन करने पर 4 मार्क्स दिए जाएंगे और एक मार्क डिडक्ट कर लिया जाएगा गलत आंसर देने पर, यानी कि नेगेटिव मार्किंग यहां पर है, ठीक है। और जो भी क्वेश्चन आप अटेम्प्ट नहीं करते तो उसका मार्क्स आपको नहीं दिया जाएगा। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 101 की बात करें बेटा, देखो हिस्टोलॉजी से ये क्वेश्चन आया है। पूरा जो सिलेबस है हमारा जूलॉजी का उसे मैंने कवर करने की कोशिश की है। तो ये क्वेश्चन हमारा एनिमल टिश्यूज वाला जो चैप्टर है, स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन वाला, वहां से ये क्वेश्चन पूछा गया है। क्या पूछ रहा है? बहुत ही सिंपल सी बात पूछ रहा है। Which of the following tissue performs the function of linking and supporting other tissues of the body? निम्न में से कौन सा ऊतक अन्य शारीरिक ऊतकों को जोड़ने एवं सहारा देने का कार्य करता है?
जोड़ना शब्द आ गया, ठीक है, कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए। जोड़ने की बात कर रहा है, यहां पर किसकी बात कर रहा है? लिंकिंग की, सपोर्टिंग की। ये कौन करता है? देखिए हमारे पास टिश्यूज कितने तरह के हैं, चार टाइप के टिश्यू हैं हमारे पास। कौन-कौन से हैं? एपिथेलियल टिश्यू है हमारे पास में, जो क्या करता है? कवरिंग बनाएगा। जो क्या बनेगा? कवरिंग बनाएगा। इंटरनल ऑर्गन्स, वेसल्स है, इनकी लाइनिंग बनाएगा। हिंदी में बोलूं तो आस्तर बनाने का काम करेगा। तो वो टिश्यू कौन सा होगा? एपिथेलियल टिश्यू, यानी हिंदी में क्या बुलाएंगे उसे? उपकला ऊतक। उसके बाद बॉडी में जो कनेक्शंस बनाने का काम कर रहा है, कनेक्शन बनाने का मतलब पूरी बॉडी को कनेक्ट कर रहा है आपस में, सपोर्ट कर रहा है, ट्रांसपोर्ट करवा रहा है, ये सारा काम कौन सा टिश्यू करता है बच्चों? कनेक्टिव टिश्यू करता है। और जो मूवमेंट है, ठीक है, किसी भी चीज में मूवमेंट करवाना हो तो कौन करेगा? मस्कुलर टिश्यू करेगा। और कोऑर्डिनेशन बनाने का काम कौन करेगा? Nervous tissue. तो क्या पूछा है यहां पर? जोड़ना, सहारा देना, यानी कि लिंकिंग हो गया, सपोर्ट हो गया, तो किसका फंक्शन है ये? एपिथेलियल का फंक्शन है क्या? बिल्कुल नहीं है। मस्कुलर का फंक्शन है? नहीं है। ठीक है, लिंकिंग की बात हो रही है। कनेक्टिव टिश्यू का बिल्कुल हम कह सकते हैं फंक्शन है। आपके सामने बहुत सारे एग्जांपल्स हैं। बोन की बात कर लीजिए, बोन कनेक्टिव टिश्यू का एक एग्जांपल है। क्या करता है बच्चों बोन? सपोर्ट प्रोवाइड कराता है बॉडी को। ब्लड की बात कर लीजिए, ट्रांसपोर्ट करवा रहा है। इसी तरह से टेंडन देख लीजिए, टेंडन क्या करेगा? मसल्स को बोन से जोड़ रहा है, कनेक्शन बनाने का काम कर रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? थर्ड नंबर का आंसर हो जाएगा, यानी कि संयोजी ऊतक कह सकते हैं उसे, या फिर क्या कह सकते हैं? कनेक्टिव टिश्यू। नर्वस टिश्यू इसका आंसर नहीं होगा, क्योंकि नर्वस का अगर होता तो क्या बात होती, किस बारे में बात की जाती यहाँ पर? इंपल्स कंडक्शन की, संवहन की, इन सारी चीजों की यहाँ पर बात की जाती। पर हमसे पूछा क्या है? जोड़ना और सहारा देना। आगे आ जाइए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट नंबर के क्वेश्चन की बात करें बच्चों, तो देखो क्या पूछा है आपसे। चार स्टेटमेंट आपको दे रखे हैं। कितने दे रखे हैं? चार कथन दे रखे हैं। कथनों को पढ़ना है और हमें ऑप्शन में ये बताना है कि जो भी हमें स्टेटमेंट्स दे रखे हैं इनमें से कौन सा सही है। स्टार्ट करते हैं। देखो, in the secretion of Brunner glands, Brunner's gland enzymes are present. Brunner ग्रंथि के स्राव में एंजाइम पाए जाते हैं। क्या यह बात सही है? ब्रूनर ग्लैंड जब भी आएगा तो क्या आना चाहिए आपके दिमाग में? कहां लोकेटेड होती है? जो ड्यूडोनम है, जो ग्रहणी है, उसके सब म्यूकोसा वाले भाग में ये स्थित होती है। बट क्या ये इंटेस्टाइनल जूस जो है उसके एंजाइमेटिक पोर्शन को सीक्रेट करती है क्या?
नहीं। ये किसको सीक्रेट करती है? इंटेस्टाइनल जूस के नॉन एंजाइमेटिक पोर्शन को, यानी ऐसे स्राव को जिसमें एंजाइम नहीं पाए जाते। तो पहला स्टेटमेंट हमारा क्या है, क्या कह रहा है? पाए जाते हैं बट नहीं पाए जाते, तो क्या हो गया ये बच्चों? गलत हो गया। ठीक है, गलत हो गया। आगे आ जाओ। रेनिन, स्पेलिंग चेक करना, जब भी रेनिन आएगा डबल एन, मतलब किसकी बात हो रही है? एंजाइम की बात हो रही है। आगे चलो देखें, Rennin enzyme found in gastric juice of infants helps in digestion of milk sugar. पूरा गेम चेंज हो गया। दुग्ध शर्करा का पाचन करता है क्या रेनिन? नहीं करता। किसका करेगा? जो कैसीन प्रोटीन है, मिल्क प्रोटीन का, यानी बच्चों में कैसा एंजाइम है? पहले तो रेनिन एक प्रोटियोलाइटिक एंजाइम है, प्रोटीन का पाचन करने वाला एंजाइम है, और बच्चों में जो मिल्क प्रोटीन होता है उसके डाइजेशन में मदद करता है, ना कि मिल्क शुगर के। मिल्क शुगर यहां पर किसकी बात कर सकते हैं? मिल्क शुगर लैक्टोज, तो लैक्टोज को तो डाइजेशन कौन करेगा? लैक्टेज करेगा, तो गलत हो गया। सेकंड स्टेटमेंट भी बच्चों गलत हो गया। आगे आ जाओ, Principal organ for absorption of nutrients is stomach. आमाशय पोषक तत्वों के अवशोषण का मुख्य अंग है। है क्या मुख्य अंग? अगर आमाशय में ही पोषण, पोषण जो क्या आमाशय में ही अगर अवशोषण हो जाता, स्टोमक में ही एब्जॉर्प्शन हो जाता, तो क्या स्मॉल इंटेस्टाइन किस लिए है फिर? तो जब भी एब्जॉर्प्शन के रिलेटेड प्रिंसिपल ऑर्गन पूछा जाएगा तो आप आंसर क्या देंगे? छोटी आंत्र यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन। पर यहां किसको बता रहा है ये? स्टोमक को बता रहा है, आमाशय को बता रहा है, मुख्य अंग, तो गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। Serosa is the outermost layer of alimentary canal. Serosa आहार नाल की सबसे बाहरी परत है। हम आहार नाल का कंसिडरेशन करें बच्चों, ईसोफेगस से लेकर के कहां तक, रेक्टम तक, तो हम क्या कह सकते हैं कि जो आउटर मोस्ट लेयर होती है, जो आउटर मोस्ट लेयर है किसकी, एलिमेंट्री कैनाल की, उसे हम क्या बुलाते हैं? सीरोसा बुलाते हैं। आपको याद है ना, इसे पिछले जो DCM था डाइजेशन का, उसमें भी हिस्टोलॉजी के ऊपर क्वेश्चन आया था, एनसीईआरटी का डायग्राम भी है। सीरोसा के बाद हमारी कौन सी लेयर आ जाती है बच्चों? आपको पता है कौन सी आ जाती है? मस्कुलरिस आ जाती है। मस्कुलरिस के बाद कौन सी लेयर आ जाती है बच्चों? सब म्यूकोसा आ जाती है। और सब म्यूकोसा के बाद कौन सी लेयर आ जाती है? म्यूकोसा आ जाती है। और सबसे अंदर कौन होता है? ल्यूमन। ठीक है, तो सबसे बाहरी परत कौन सी हो गई?
सीरोसा, ठीक है। ये सीरोसा जो है इसके नाम अलग-अलग जरूर हो जाएंगे। स्टोमक में हम अलग बात करेंगे सीरोसा की, इसोफेगस में हम इसे दूसरा नाम दे देंगे, बट आउटर मोस्ट लेयर आपसे पूछा जाए तो एनसीईआरटी का जो डायग्राम हमें दे रखा है, जो सेक्शन हमें दे रखा है, उसमें सीरोसा को आउटर मोस्ट लेयर माना है और हमें भी मानना है और होती भी है। तो सही स्टेटमेंट हो गया ये। तो ये हमारा क्या हो गया, सही हो गया। क्या हो गया बच्चों, ये सही हो गया। तो पहला गलत है, दूसरा गलत है, तीसरा गलत है, ये जो है वो सही है। How many पूछा है, कितने कथन सही हैं, तो बता दो कितने कथन सही हैं, कितने कथन सही हैं, एक ही कथन सही है। कितने कथन सही हैं, एक कथन सही है, यानी आंसर क्या हो गया हमारा, सेकंड ऑप्शन। बात आई समझ में? चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्या पूछा है आपसे, the maximum volume of air, यानी कि वायु की वह अधिकतम मात्रा, मैक्सिमम वॉल्यूम की बात हो रही है, a person can breathe in, यानी कि वायु की वह अधिकतम मात्रा जो एक व्यक्ति अंतःश्वसित कर सकता है, ब्रीथ इन यानी कि बॉडी में अंदर ले सकता है, आफ्टर ए फोर्स्ड एक्सपायरेशन यानी कि बलपूर्वक उच्छ्वसन या निश्वसन के पश्चात, यानी कि मैं तेजी से सांस बाहर निकाल दूं, ठीक है। देखो हमारे लंग्स में, हमारे लंग्स के अंदर हम बात करें तो क्या है, रेजिडुअल वॉल्यूम है, और क्या है, ईआरवी है, यानी कि expiratory reserve volume. Tidal volume जो है या ज्वारीय आयतन जो है, ये हम सामान्य श्वसन में एक्सचेंज करते रहते हैं। अब क्या किया एक व्यक्ति ने, बहुत तेजी के साथ सांस ली और बलपूर्वक अपनी जो वायु थी उसके फेफड़ों में उसे बाहर निकाल दिया। तो क्या वो रेजिडुअल वॉल्यूम को बाहर निकाल पाएगा क्या? नहीं निकाल पाया। किसको बाहर निकाल दिया उस व्यक्ति ने? मान लेते हैं कि ये एक व्यक्ति है, ठीक है, इस व्यक्ति ने तेजी से सांस लिया और तेजी से सांस लेके इसने किसे बाहर निकाल दिया? ईआरवी को बॉडी से बाहर निकाल दिया, ठीक है। अब ये कितनी वायु मैक्सिममली वापस अंदर ले सकता है, यानी कि अब इसके मन में आई कि इसको क्या करना है, सांस लेना है तेजी से। अब ये कितनी वायु की कितनी मात्रा अपने बॉडी में वापस लंग्स में ले सकता है। एक तो किसे बाहर निकाला है इसने, ईआरवी को बाहर निकाला है, तो चलो ये तो वापस ले ही सकता है ईआरवी को। दूसरा जो सामान्य श्वसन में एक्सचेंज कर रहा है उसे बिल्कुल ले सकता है आ, सामान्य श्वसन में, तो सामान्य श्वसन में कितना करेगा, टाइडल वॉल्यूम करेगा। और मैक्सिमम एयर की बात है तो फिर बलपूर्वक क्या करेगा, ये इंस्पिरेशन करेगा, यानी कि अंतः श्वसन करेगा। और बलपूर्वक अंतः श्वसन में कौन सी एयर की क्वांटिटी को अपने लंग्स में ले सकता है, आईआरवी को। किसको ले सकता है, आईआरवी को। तो मैक्सिमम एयर एक फोर्सफुल एक्सपायरेशन के बाद जो ये पर्सन ब्रीथ इन कर सकता है वो देखो कौन कौन सी हो गई, IRV plus TV plus ERV. अच्छा, इसका दूसरा नाम क्या होता है बताइए? आपको पता है क्या बुलाते हैं हम लोग इसे, कौन सी क्षमता है ये? अच्छा, आंसर समझ में आ गया, हमें सिंपल आंसर दे रखा है, तो सही आंसर देखो हमें थर्ड पे मिल गया, टाइडल वॉल्यूम, बिल्कुल ठीक है, ईआरवी और आईआरवी, ये हो गया हमारा TV plus ERV plus IRV. तो ये मैक्सिमम एयर जो है वो उसे ब्रीथ इन कर सकता है, और यही क्या होती है हमारी वाइटल कैपेसिटी भी कहलाती है। ठीक है, इसमें अगर रेजिडुअल वॉल्यूम जोड़ दें तो क्या बन जाएगी फिर, टोटल लंग कैपेसिटी। ठीक है, आगे आ जाइए। तो देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर हम लोग चलें। क्वेश्चन नंबर 104 क्या पूछता है हमसे कि एंटीबॉडी मॉलिक्यूल जो है या प्रतिरक्षी अणु जो है सामान्यतः दर्शाया जाता है, यानी कि एंटीबॉडी मॉलिक्यूल जो है कॉमनली रिप्रेजेंट किया जाता है, तो किस चीज से रिप्रेजेंट किया जाता है? तो आपको बच्चों पता है कि एंटीबॉडी जो मॉलिक्यूल है, एंटीबॉडी मॉलिक्यूल की मैं बात करूं तो देखिए एंटीबॉडी मॉलिक्यूल में हो किस तरह की स्ट्रक्चर होती है बच्चों, तो आपको पता है, देखो बच्चों एक तो क्या होती है उसमें, अगर हम एंटीबॉडी मॉलिक्यूल की बात करें तो किस तरह की स्ट्रक्चर होती है, दो तो उसमें हैवी चेन होती है, ठीक है, और वहीं हम बात करें इसी एंटीबॉडी मॉलिक्यूल में तो दो क्या होती है, लाइट चेन होती है। तो ये देखिए ये कैसी चेन है, ये एक हैवी चेन हो गई, ये कैसी चेन है, ये लाइट चेन हो गई। ठीक है, तो यानी कि हम क्या कह सकते हैं कि वन एंटीबॉडी मॉलिक्यूल के अंदर, एक एंटीबॉडी मॉलिक्यूल के अंदर दो तो कैसी चेन है, हैवी चेन्स है, ठीक है, और दो कैसी चेन है, लाइट चेन है। तो हैवी से हमने वर्ड लिया एच, लाइट से हमने वर्ड लिया एल, तो हमने इसको इस तरह से रिप्रेजेंट कर दिया। हैवी चेन कितनी हो गई, दो, लाइट चेन कितनी हो गई, दो, तो हम लोग इसे किस नाम से बुला सकते हैं, एच टू एल टू। तो देखिए एच टू एल टू जो है बच्चों वो हमें कहां दे रखा है, किस ऑप्शन में हमें दे रखा है H two L two, second option जो है इसमें हमें सही आंसर दे रखा है कौन सा वाला, एच टू एल टू। तो हमारा सही आंसर कौन सा हो गया, एच टू एल टू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 104। ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन बेटा हमारी एनसीईआरटी में जो डायग्राम हमें दे रखा है उस डायग्राम पर बेस्ड क्वेश्चन है। किसका डायग्राम दे रखा है? एंटीबॉडी के मॉलिक्यूल का जो डायग्राम है उसके ऊपर ये बेस्ड क्वेश्चन है। ठीक है, देखिए क्या पूछा है हमसे इस क्वेश्चन के अंदर कि each immunoglobulin has two heavy chains and two light chain, the antigen binding site is present in, यानी कि पहले तो ये इंफॉर्मेशन दे रहा है कि प्रत्येक इम्यूनोग्लोबिन में दो भारी, दो भारी और दो हल्की श्रृंखलाएं हो पाई जाती हैं। इनमें से किसमें एंटीजन बंध स्थल उपस्थित होते हैं? तो आपको ये डायग्राम अच्छे से पता भी होगा। देखिए इस तरह से आ, क्या होती है हमारे एंटीबॉडी की डायग्राम की मैं बात करूं तो इस तरह से दो क्या होती हैं, हैवी चेन होती हैं। ठीक है, हैवी चेन के साथ साथ यहाँ पर कौन सी चेन पाई जाती है, इस तरह की लाइट चेन क्या होती है, यहाँ पर क्या होती है बच्चों, प्रेजेंट होती है। एक रफली मैंने रिप्रेजेंटेशन बनाया है। तो ये पूछ रहा है कि जो एंटीजन बाइंडिंग साइट है वो कहां पर लोकेटेड होती है, यानी कि एंटीजन बाइंडिंग साइट, ये दो तो हैवी चेन हो गई और ये दो लाइट चेन हो गई। अब क्या होता है बच्चों, इसमें आपने देखा होगा एनसीईआरटी ने यहाँ पे ये जो दो पार्ट हैं, चाहे हैवी का ले लो चाहे लाइट का ले लो, दोनों के अंदर कलर को चेंज कर रखा है। यहाँ पर कलर को चेंज कर रखा है, बाकी का जो कलर है वो कैसा है, कॉमन है। तो ये जो कॉमन कलर था बाकी का, चाहे वो हैवी चेन हो चाहे वो लाइट चेन हो, वो कॉमन कलर किसको रिप्रेजेंट करता है, कांस्टेंट रीजन को। यानी कि वो इम्यूनोग्लोबिन जो है, चाहे कोई भी इम्यूनोग्लोबिन हो, उन सभी में वो पार्ट जो है वो कैसा होता है, कॉमन पाया जाता है। ये जो लाइट चेन का अपर पोर्शन है, हैवी चेन का अपर पोर्शन है, लाइट चेन का अपर पोर्शन और हैवी चेन का जो अपर पोर्शन है, ये पार्ट क्या करता है, हर इम्यूनोग्लोबिन में वेरी करता है। इसीलिए हम इसको क्या बुलाते हैं, वेरिएबल रीजन। बाकी का पार्ट कैसा हो गया, कांस्टेंट, और ये पार्ट वेरी कर रहा है तो कैसा हो गया, वेरिएबल रीजन। ठीक है, ये हमें इंफॉर्मेशन एक एंटीबॉडी के डायग्राम को देख करके, एक इम्यूनोग्लोबिन के चित्र को देख के ये जानकारी हमें पता होनी चाहिए। ठीक है, अब आ जाइए variable region of heavy chain क्या है। अगर हम इसमें ये भी हटा दें वेरिएबल और कांस्टेंट, तो सिंपल भी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं कि variable region of heavy chain, यानी कि भारी श्रृंखला के परिवर्तनशील भागों पर, यानी कि क्या जो छोटी श्रृंखला है यानी कि स्मॉल लाइट चेन है, उस पर क्या एंटीजन बाइंडिंग साइट नहीं पाई जाती क्या? आपने डायग्राम में देखा है, यहां पे भी एंटीजन बाइंडिंग है, यहां पे भी एंटीजन बाइंडिंग है, यानी कि कुल मिलाकर के अगर हम देखें तो दोनों जो पार्ट्स हैं वहां पर भी कौन सी है, एंटीजन बाइंडिंग साइट है। ठीक है, दोनों पार्ट्स पे प्रेजेंट है। जैसे कि ये बात करें तो ये दोनों साइट कौन सी हो गई, एंटीजन बाइंडिंग साइट, ठीक है। तो लाइट पर भी है और हैवी पे भी है। तो पहली बात सही है या गलत हो गई? बिल्कुल गलत हो गई, क्योंकि केवल किस पे बता रहा है? हैवी पे बता रहा है। आगे आ जाइए, variable region of both heavy and light chain, बस यही हमारा आंसर है। वेरिएबल रीजन यानी कि ऊपर वाला पोर्शन चाहे लाइट का हो चाहे हैवी का हो, भारी व हल्की श्रृंखला के परिवर्तनशील भागों पर, बिल्कुल यहीं पर कौन पाई जाती है? एंटीजन बाइंडिंग साइट पाई जाती है, जिससे एंटीबॉडी का मॉलिक्यूल क्या होता है? अटैच होता है। तो सही आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा? सेकंड आंसर ऑप्शन जो है वो हमारा करेक्ट हो जाएगा। आगे देखिए, वेरिएबल रीजन ऑफ केवल लाइट चेन की बात करी और constant region of both light and heavy chain, हल्की व भारी श्रृंखला के निश्चित भागों पर, निश्चित भागों पर नहीं है, ये वेरी करने वाले पार्ट्स पर क्या होती है? पाई जाती है। कौन सा वाला पार्ट? Antigen binding site. तो यहां से आपको इम्यूनोग्लोबिन का जो डायग्राम है वो अच्छे से क्या करना है, क्लियर करके चलना है अपने दिमाग में। कितनी चेन्स हैं? एक हैवी चेन है, एक लाइट चेन है, ठीक है। हैवी चेन और लाइट चेन होने के कारण क्या बोलते हैं हम इसे? H two L two. Heavy chain का जो अपर पोर्शन है, जो एनसीईआरटी ने अलग कलर से शो किया है दोनों साइड का, वो वेरी करता है हर इम्यूनोग्लोबिन में, इसलिए वो रीजन वेरिएबल रीजन कहलाता है। ऐसे ही लाइट चेन को भी दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया एनसीईआरटी ने, कलर दे दिया वहां पर, तो वो भी कौन सा कहलाएगा? Variable region. और बाकी का पार्ट कॉमन हो गया तो कैसा कहलाएगा? Constant region. अब एंटीजन बाइंडिंग साइट कहां पर थी? दोनों के वेरिएबल रीजन पे थी। अगर आपका ये क्वेश्चन गलत भी हुआ है तो आज इस इंफॉर्मेशन को अपनी एनसीईआरटी में जाकर के नोट कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटी में कलर चेंज से रिफ्लेक्ट किया हुआ है किस पार्ट को, वेरिएबल और कांस्टेंट पार्ट को। आगे चलते हैं, सेकंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, ये बिल्कुल आपके लिए एक बोनस क्वेश्चन है। अगर आपने इवोल्यूशन के चैप्टर की रीडिंग अच्छे से लगाई है, आपने अगर इवोल्यूशन को लास्ट तक पढ़ा है एनसीईआरटी को, तो देखिए क्लियर कट एनसीईआरटी कहती है कि जो एग्रीकल्चर वर्क है वो कितने साल पहले, 10,000 ईयर बैक, 10,000 ईयर बैक यानी कि 10,000 साल पहले क्या होता है, शुरू होता है, 10,000 ईयर अगो, ठीक है, यानी कि आज से 10, मतलब हम करंट डेट माने तो लगभग 10,000 साल पहले जो कृषि कार्य है, एग्रीकल्चर वर्क जो है वो क्या होता है, जो पुराने मानव थे उनके द्वारा क्या किया गया, शुरू किया गया, यानी कि ह्यूमंस के द्वारा ही शुरू किया गया। इसीलिए इसका क्लियर कट आंसर क्या चला जाएगा, सेकंड ऑप्शन इसका आंसर चला जाएगा। उम्मीद है किसी का गलत नहीं हुआ होगा। इवोल्यूशन में ध्यान रखना, ये जो डाटा है ना, यहां से क्वेश्चन घूम सकता है कई बार, आपको एज पूछ लेगा यूनिवर्स की, बिग बैंग ओरिजिन की, अर्थ पे लाइफ के ओरिजिन की, ठीक है। तो इस तरह के जो भी आप क्या कीजिए, एक पन्ना लीजिए और जितने भी आपको ये डाटा दिख रहे हैं ना एनसीईआरटी में, ठीक है, क्रेनियल कैपेसिटी का डाटा हो, कुछ भी हो, इवोल्यूशन वाला खासकर, तो वहां पे उनको एक पेज में नोट डाउन कर लीजिए और इसको अच्छे से याद रखिएगा, क्योंकि इस पे वापस कहीं ना कहीं ऑप्शंस में, कहीं ना कहीं क्वेश्चन में ये पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर समझ में आ गया, क्या हो गया, सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट, ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, एनसीईआरटी की लाइन, उम्मीद है किसी का भी गलत नहीं हुआ होगा। ऐसे क्वेश्चन गलत होना बहुत डेंजरस चीज है, गलत होने ही नहीं चाहिए ऐसे क्वेश्चन। क्यों नहीं होने चाहिए? क्योंकि ये आपको फ्री के नंबर देते हैं। जो क्वेश्चन 100% एनसीईआरटी पर बेस्ड है वो गलत कभी नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं। A specialised cardiac musculature called, अपने आप पढ़ते ही अपने आप दिमाग में आ रहा है क्या, नोडल ऊतक या नोडल टिश्यू, यानी कि जो कार्डिक मसल्स है ना उसका भी एक स्पेशल पार्ट जिसमें किस चीज की प्रॉपर्टी है, कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी की प्रॉपर्टी है, कॉन्ट्रैक्शन के लिए इंपल्स को जनरेट करने की, कंडक्ट करने की प्रॉपर्टी है, वो टिश्यू कार्डिक मस्कुलेचर का ही स्पेशल टिश्यू, कोई नर्वस टिश्यू नहीं है वो। किसका पार्ट है? कार्डिक यानी हृदय के पेशी न्यास का ही एक स्पेशलाइज्ड पार्ट हो गया, जिसे नाम क्या दिया हिंदी में, नोडल ऊतक, और इंग्लिश में क्या बुलाते हैं उसे, नोडल टिश्यू। तो बस पहला तो ए फिलअप में क्या आ जाएगा, देखिए ए फिलअप में क्या आ जाएगा, नोडल टिश्यू। यहां पे क्या लिख सकते हैं हम लोग, नोडल ऊतक, ठीक है। आगे डिस्ट्रीब्यूटेड है पूरे हृदय में, हार्ट में, कोई कंफ्यूजन की बात ही नहीं है। ए पैच, यानी पैच मतलब इस ऊतक का एक धब्बा जो दाहिने, a patch of this tissue is present in right upper corner of the right atrium, यानी कि जो राइट एट्रियम है, इस राइट एट्रियम का राइट अपर कॉर्नर पर जो पैच है इस टिश्यू का, बताओ क्या कहलाता है? एनसीईआरटी में ऐसे नोड की, पेसमेकर की लोकेशन यही लिखी हुई है, याद आया आपको? तो क्या होता है, यानी कि राइट एट्रियम के राइट अपर कॉर्नर पर पूछा जाएगा तो आंसर क्या दोगे, एस ए नोड, ठीक है। यहां पर भी क्या हो गया, S A node. Another mass of this tissue is seen in the lower left corner of right atrium close to atrioventricular septum, यानी कि इस ऊतक का दूसरा पिंड दाहिने अलिंद के नीचे के बाएं कोने पर अलिंद निलय के पट्ट के पास स्थित होता है, जिसे क्या कहते हैं, यहां पर भी क्या बोलेंगे इसे, एवी नोड, यानी कि एवी नोड। ये हमारे फिलअप हो गए, ये हमें मैच करने ऑप्शन से। तो पहला पढ़ोगे तो पहले में ही ये देखो दे रखे हैं, नोडल टिश्यू, नोडल ऊतक, एस ए एन, एवीएन, यानी कि साइनो एट्रिकुलर नोड और एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड जो है हमारा यहां पर क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा क्या बच्चों, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। आगे में देखो पोजीशन एक्सचेंज कर दी तो गलत हो गया, पुरकिंजे तो पुरकिंजे तो कहां मिलेंगे हमें, वेंट्रिकल्स पे मिलेंगे, तो गलत हो गया, ठीक है। और एवी बंडल थोड़ी कहेंगे इसे, क्या बोलेंगे, नोडल ऊतक कहेंगे, ठीक है। चलिए आसान सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट, ये देखो यहां पर क्या किया, एक डायग्राम हमें दे रखा है ह्यूमन ब्रेन का, उस डायग्राम के साथ हमें ए टू एफ इन सभी को सही फंक्शंस के साथ मैच करना है। बहुत ही आसानी के साथ तुम कर सकते हो। तुम्हें पहले तो ये पता होना चाहिए कि कौन सा पार्ट कौन से डायग्राम को शो कर रहा है। ए किसको शो कर रहा है बेटा, देखो किसको शो कर रहा है, थैलेमस को शो कर रहा है। सी किसको शो कर रहा है, सेरेबेलम को शो कर रहा है। यहां पर सॉरी सॉरी ए किसको शो कर रहा है, कॉर्पस कैलोसम को शो कर रहा है। ए किसको शो कर रहा है, कॉर्पस कैलोसम को। सी सेरेबेलम को। बी किसको शो कर रहा है, देखो बी शो कर रहा है किसको, थैलेमस को शो कर रहा है। अगर तुम डी को देखोगे ध्यान से तो डी किसको शो कर रहा है, डी शो कर रहा है किसको, मिड ब्रेन को। ई को देखोगे तो ई किसको शो कर रहा है, मेड्यूला ऑब्लोंगेटा को। और एफ को देखो तो एफ किसको शो कर रहा है यहां पर, पोन्स को। ऐसे हमने ऐसे क्वेश्चंस में सबसे पहले यही काम करो, ठीक है। टाइम नहीं है तो सिंपल सिंपल सीसी यानी कॉर्पस कैलोसम, हमने हमें पार्ट्स पता चल गए। अब इन पार्ट्स के ऊपर हमें क्या दे रखे हैं, कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं, तो हमें इन पार्ट्स की इन पॉइंट से रियल में मैचिंग करनी है। पहला है major coordinating centre for sensory and motor signalling, NCERT की लाइन है। किसके लिए लाइन है, आपने अच्छे से पढ़ाई की है तो किस किस पार्ट ऑफ ब्रेन के लिए लाइन यूज की गई है, थैलेमस के लिए, ठीक है, जिसे हम क्या बुलाते हैं, रिले सेंटर भी बुलाते हैं। एक रिसेप्शनिस्ट की तरह काम करेगा, जितने भी सेरेब्रल जो कॉर्टेक्स के जो भी एरियाज है वहां पे इंपल्सेस को डिस्ट्रीब्यूट करना, सही जगह पर सही इंपल्स को भेजना, ये काम किसका है, थैलेमस का है। तो फर्स्ट देखिए किसके लिए बोला है, थैलेमस के लिए, यानी कि संवेदी एवं चालक आवेगों के लिए मुख्य समन्वय केंद्र। अब थैलेमस पहचानो, देखो कहां पे दे रखा है, बी पर दे रखा है, तो यहां पे क्या लगा दिया तुमने, बी लगा दिया। बॉडी बैलेंस, ये फर्जी पॉइंट है, आपको पता है बॉडी बैलेंस किसका काम है, कान में पूछे तो किसका काम है, वेस्टिबुलर एपरेटस का, और ब्रेन में पूछे तो कौन करेगा बॉडी बैलेंस, पोस्चर बैलेंस को, सेरेबेलम करता है। तो सेरेबेलम ढूंढ लो कहां पर है, सी पर सेरेबेलम है, तो ये सी आ गया। Related with auditory, visual and auditory reflex, तो विजुअल रिफ्लेक्स हो चाहे ऑडिटरी रिफ्लेक्स हो, यानी कि दृष्टि एवं श्रवण प्रत्यावर्ती क्रियाओं से संबंधित, ये किसका काम है, ये हमारे मध्य मस्तिष्क का काम है। याद आया कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना कंडीशन हम जिसे बोलते हैं। तो किसका पार्ट है ये? मिड ब्रेन की बात कर रहा है। तो मिड ब्रेन हमें देखो कहां पे दे रखा है, ये डी पर दे रखा है ना। ये मिड ब्रेन किस पर दे रखा है? डी पर, डी लगा दिया हमने। फिर contains regulatory centres for respiration, cardiovascular reflexes and gastric secretion. ये किस चीज के लिए होता है? यानी इन ये जो इनवॉलेंट्री रिफ्लेक्सेस हैं, ये जो इनवॉलेंट्री रिएक्शंस हैं, इनके सेंटर्स कहां पे पाए जाते हैं? आपको पता है बच्चों, मेडुला ऑब्लोंगेटा में पाए जाते हैं। ठीक है, श्वसन, हृदय संवहनी प्रत्यावर्त, जठर स्रावण के लिए नियंत्रण केंद्र कहां पर उपस्थित होते हैं? ये मेडुला ऑब्लोंगेटा पर। तो देखो मेडुला ऑब्लोंगेटा कौन शो कर रहा है? मेडुला ऑब्लोंगेटा कौन शो कर रहा है? ई शो कर रहा है। ये देखो ई शो कर रहा है। तो बस ए पर कुछ हमें दिया ही नहीं, तो हमें बस मैच the following करना है। बी सी डी ई, पहले में बी सी डी ई दे रखा है, गलत। ये भी सी वाला भी गलत हो जाएगा। फर्स्ट और सेकंड यानी फिफ्टी फिफ्टी लग गई, ये दोनों गलत हो गए। बी सी डी ई, ये देखो सेकंड में हमें सही आंसर मिल गया। ये देखो बी सी डी ई, ये आंसर मिल गया हमें सेकंड में। B C E D E F कर दिया, एफ जो है यहां पर पोन्स के रिगार्डिंग बात थी पर हमारे लिए नहीं है, तो सही करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, किसी ने गलत किया क्या? ये क्वेश्चन किसी का गलत हुआ क्या? बताओ फिर जल्दी से कमेंट सेक्शन में। होना ही नहीं चाहिए। शहद के एनसीईआरटी की लाइन है, आपको पता है फूड स्ट्रेटेजीज वाला जो हमारा चैप्टर है, खाद्य वाला, वहां पर साफ लिखा हुआ है क्या शहद के उत्पादन के लिए मधुमक्खियों के छत्तों का रख रखाव क्या कहलाएगा? फिशरीज कहलाएगा क्या? नहीं, फिशरीज तो क्या हो गई, मछली पालन से रिलेटेड, मात्स्यिकी। डेयरी यानी डेयरी एनिमल्स, दूध के लिए जो हम एनिमल्स को रियर करते हैं। पोल्ट्री, पोल्ट्री क्या होता है? मुर्गियां, अंडे वगैरह, इन प्रोडक्ट्स के लिए, मीट के लिए जो हम एनिमल्स को रखते हैं, बर्ड्स को, जो कि मीट बर्ड्स की तरह यूज होती हैं। सिंपल सी बात है, शहद से रिलेटेड किससे बात हो रही है यहाँ पर? मधुमक्खी से रिलेटेड बात हो रही है, और मधुमक्खी मींस एपिस इंडिका, कॉमन जो उसकी स्पीशीज है। तो सही आंसर क्या बुलाया जाएगा इसे? मधुमक्खी पालन, और हिंदी में हम इसे क्या बुला सकते हैं बच्चों? एपीकल्चर। सही आंसर कौन सा हो गया? फर्स्ट। नेक्स्ट बेटा, ये भी बहुत आसान सा क्वेश्चन है। The course of blood from heart to the lungs and back to the heart is called. यहां पर ये क्या है? वर्ड कॉल्ड है, is called. रक्त का हृदय से फेफड़ों में जाना व वापस हृदय में आने का पथ क्या कहलाता है? तो सिंपल सी बात है, ये देखो ये हमारा हार्ट है, यहां पर क्या दे रखे हैं? लंग्स दे रखे हैं, यहां पर क्या है? बॉडी के टिश्यू हमें दे रखे हैं। ये हमारे हार्ट के चार क्या हो गए, पार्ट हो गए, ठीक है। राइट एट्रियम हो गया, राइट वेंट्रिकल हो गई, लेफ्ट एट्रियम हो गई और लेफ्ट वेंट्रिकल हो गई। अब यहां देखो क्या पूछा है कि हार्ट से लंग्स और फिर लंग्स से हार्ट। तो देखो होता क्या है, बॉडी टिश्यू से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो वेन्स के थ्रू किसमें जाता है, राइट एट्रियम में जाता है। राइट एट्रियम से यही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, यही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किसको पास हो जाता है, राइट वेंट्रिकल को। कौन से वॉल्व से पास होता है, ट्राइकस्पिड वॉल्व से। यहां से फिर ब्लड को किसी ऑर्गन को सप्लाई मिल रही है तो कौन ले जाएगी, पल्मोनरी आर्टरी, फुफ्फुसीय धमनी। फुफ्फुसीय धमनी क्या करेगी, यहां से कलेक्ट करेगी ब्लड को और फिर यहां से होती हुई किसको दे देगी, लंग्स को दे देगी। लंग्स में जाके इसका क्या हो जाएगा, ऑक्सीजनेशन हो जाएगा, यानी ऑक्सीजनेटेड हो जाएगा ये ब्लड। और फिर यहां से पल्मोनरी वेन इसे कलेक्ट करके कहां लेके आ जाएगी, लेफ्ट एट्रियम में। फिर ये बाइकस्पिड वॉल्व से किसमें पहुंचेगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से ये कहां पहुंचेगा, बॉडी के टिश्यूज में पहुंच जाएगा। तो दो सर्किट हो गए एक तरह से देखा जाए तो। ये जो सर्किट है ना, कौन सा वाला, ये अपर वाला, यानी कि हार्ट, हार्ट से क्या, लंग्स, और लंग्स से जो हार्ट, ये जो सर्किट है ये कैसा वाला सर्किट कहलाता है, इसे हम बुलाते हैं बच्चों, क्या बुलाते हैं हम लोग इसे, इसे बुलाते हैं हम फुफ्फुसीय परिसंचरण, यानी कि पल्मोनरी सर्कुलेशन। और वहीं हम कहें हार्ट से बॉडी टिश्यूज और बॉडी टिश्यूज से हार्ट, ये वाला जो सर्किट है ये कहलाता है दैहिक परिसंचरण, यानी कि सिस्टेमिक सर्कुलेशन। तो अच्छे से आप इस चीज को क्या कर देना, क्लियर कर लेना। अब कुछ लोगों के दिमाग में, महान कुछ लोग हैं, उनके दिमाग में आना चाहिए कि सर ये रक्त परिसंचरण नहीं है क्या, ये ब्लड सर्कुलेशन नहीं है क्या? भैया ये NEET है, यहां पर तीन ऑप्शन भी सही मिल सकते हैं। जब तीन ऑप्शन, चार ऑप्शन भी सही मिले तो फिर भी NEET एक आंसर देता है। किस बेसिस पर? मोर करेक्ट के बेसिस पर। ज्यादा सही क्या है? NEET is a game. क्या गेम है NEET? किसे सेलेक्ट करने का? सही ऑप्शन को सेलेक्ट करने का नहीं है, किसे सही करने का है? ज्यादा सही को सिलेक्ट करने का गेम है। तो ज्यादा सही क्लियर कट यहां पर किसकी बात है, साफ तौर पर यह पता चल रहा है कि ये क्या कहलाएगा। एग्जैक्टली हम बात करें ब्लड सर्कुलेशन के अलावा क्या बोलेंगे हम इसे? फुफ्फुसीय परिसंचरण, यानी कि पल्मोनरी सर्कुलेशन। इसलिए आंसर क्या गया बच्चों, सेकंड ऑप्शन चला गया। ठीक है, किसी का गलत तो नहीं हुआ थर्ड ऑप्शन देख करके? गलत हुआ तो अपनी ऐसी कमियों को सुधारो, एक लंबे बड़े से पेज पे लिखो, क्या ज्यादा दिमाग ना लगाए, मोर करेक्ट ढूंढे। ठीक है, चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में 110th।
110 क्वेश्चन क्या कहता है, एक तरफ कॉलम में हमें हार्मोन्स दे रखे हैं और दूसरी तरफ उन हार्मोन्स के फंक्शंस की बात की गई है, और हमें क्या करना है, इन हार्मोन्स को इन फंक्शन से सही तरह से क्या करना है बच्चों, मैच करना है। तो देखो इनसे हम मैच करें। सबसे पहले हमारे सामने किसकी बात की गई है, पीटीएच की। पीटीएच की फुल फॉर्म क्या हो गई, पैराथायरॉइड हार्मोन। क्या बुलाते हैं हम लोग इसे, पैराथायरॉइड हार्मोन। और आपको पता है बच्चों पैराथायरॉइड हार्मोन क्या करता है, पीटीएच हार्मोन जो है वो जो कैल्शियम है बोन से किसमें लाता है, किसमें प्रमोट करता है कैल्शियम को, बोन से ब्लड में कैल्शियम को प्रमोट करता है, ताकि बोन से कैल्शियम किसमें पहुंचे, ब्लड में पहुंचे। और जब ब्लड में कैल्शियम जाएगा तो कैल्शियम का लेवल हाई होगा और क्या कहलाएगा ये, हाइपर कैल्सीमिया। तो पीटीएच हार्मोन किसे प्रमोट करेगा, हाइपर कैल्सीमिया को। और आप देखिए ये हमें दे रखा है हाइपर कैल्सीमिया, यानी कि ए में हमें, ए में जो सही आंसर है वो क्या आना चाहिए बच्चों, ए के अंदर क्या आना चाहिए हमारा, फिफ्थ जो है वो हाइपर कैल्सीमिया का ऑप्शन आना चाहिए। बी पे आ जाएं, ऑक्सीटोसिन की बात कर रहा है, तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो है आपको पता है कि ऑक्सीटोसिन हार्मोन क्या करता है, जो मायो एपिथेलियल सेल्स हैं उनमें कॉन्ट्रैक्शन करवाता है। ये मायो एपिथेलियल सेल्स किसकी मायो एपिथेलियल सेल्स, जो मेमोरी ग्लैंड्स हैं ब्रेस्ट जो होते हैं फीमेल्स में, उनकी मायो एपिथेलियल सेल्स में कॉन्ट्रैक्शन करवाता है, जिसकी वजह से जो मिल्क है वो बाहर आता है, यानी कि मिल्क का इजेक्शन करवाता है। इसलिए या फिर हिंदी में हम कहें तो क्या करवाता है, दुग्ध का निष्कासन करवाता है। इसीलिए जो सही मैचिंग होगी बी में वो कौन सी होगी, यहां पर सिक्स्थ नंबर। तो क्या आना चाहिए यहां पर, सिक्स्थ नंबर। फिर बात हो रही है कैल्सीटोनिन की, तो कैल्सीटोनिन कहां से रिलीज हो रहा है, जो थायराइड ग्लैंड है उसकी पैराफॉलिकुलर सेल से कैल्सिटोनिन रिलीज होगा, पैराफॉलिकुलर सेल से कैल्सिटोनिन रिलीज होगा। क्या काम करेगा, पीटीएच का एंटागोनिस्टिक हार्मोन है, यानी कि पीटीएच यदि ब्लड कैल्शियम लेवल को राइज कर रहा है तो कैल्सिटोनिन ब्लड कैल्शियम लेवल को क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। समझ रहे हो मेरा कहने का मतलब, कैल्सिटोनिन क्या करेगा, ब्लड कैल्शियम लेवल को घटाएगा, और ब्लड कैल्शियम लेवल जब घटेगा यानी कि ब्लड से कैल्शियम बोन्स में डालेगा, तो इस कंडीशन को हम क्या कहेंगे, हाइपोग्लाइसीमिया। तो कैल्सिटोनिन की वजह से क्या होगा, हाइपो सॉरी क्या होगा, ब्लड कैल्शियम लेवल का घटना यानी हाइपोकैल्सीमिया होगा। ठीक है, पीटीएच की वजह से क्या हो रहा है, हाइपरकैल्सीमिया। तो हाइपोकैल्सीमिया का ऑप्शन ये देखिए थर्ड वाला यहां पर हमें दे रखा है, इसलिए क्या आ गया, थर्ड आ गया। फिर प्रोलैक्टिन हार्मोन की बात करें तो इसके कारण क्या होगा, जो मेमोरी ग्लैंड्स हैं उनमें मिल्क का फॉर्मेशन प्रमोट होगा, यानी इसकी वजह से, प्रोलैक्टिन की वजह से क्या होगा, दुग्ध निर्माण होगा। तो देखिए मिल्क सिंथेसिस हम इसे कह सकते हैं। तो क्या आ गया, फर्स्ट आ गया। और एडीएच हार्मोन की बात करें तो आपको पता है एंटी डायूरेटिक हार्मोन जो कलेक्टिंग डक्ट है या जो डीसीटी का पार्ट है कुछ, वहां पे क्या करवाता है, वाटर के रीएब्जॉर्प्शन को प्रमोट करता है। जब वाटर बॉडी में रीएब्जॉर्ब होगा तो जो डिहाइड्रेशन है वो अपने आप ही क्या हो जाएगा, प्रिवेंट हो जाएगा, यानी डिहाइड्रेशन प्रिवेंट हो जाएगा। इसीलिए हम क्या कह सकते हैं, प्रिवेंशन ऑफ डिहाइड्रेशन किसका फंक्शन हो गया, एडीएच हार्मोन का। तो इधर क्या आना चाहिए बच्चों, सिक्स्थ और सेवेंथ। तो क्या ऑप्शन आने चाहिए हमारे पास में, फाइव, सिक्स, थर्ड, फर्स्ट और सेवन। तो फाइव से स्टार्टिंग होगी तो पहला वाला जो है वो तो पूरी तरह से क्या हो गया, गलत हो गया। फाइव सिक्स, तो देखिए फाइव सिक्स यानी कि थर्ड ऑप्शन भी अब क्या हो गया हमारे पास में, नहीं रहेगा। फाइव सिक्स थर्ड, देखिए ये भी गलत हो गया क्योंकि डी का इसमें सेकंड दे रखा है, बल्कि डी का क्या आना चाहिए, मिल्क सिंथेसिस। तो फिर अब हमारे सामने ऑप्शन क्या बचता है, फाइव, फाइव के बाद में सिक्स, थर्ड, फर्स्ट और सेवन। तो सही आंसर जो है हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर इसमें क्या हो जाएगा बच्चों, फोर्थ ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, देखिए नेक्स्ट 111 बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, वाटर वैस्कुलर सिस्टम किसमें प्रेजेंट होता है। तो देखिए यहां पर किसकी बात कर रहा है बच्चों, वाटर वैस्कुलर सिस्टम की बात कर रहा है। तो water vascular system, water vascular system किसका कैरेक्टरिस्टिक है, ये दो प्रकार के सिस्टम है। देखिए एक सिस्टम तो क्या है, वाटर कैनाल सिस्टम। अगर आपसे कोई वाटर कैनाल सिस्टम पूछे, कैनाल वर्ड का यूज कर ले, कौन से वर्ड का यूज कर ले बच्चों, कैनाल वर्ड का यूज कर ले, तो आपको आंसर क्या देना है, वाटर कैनाल सिस्टम की बात करेगा तो क्या दोगे आप आंसर, पोरीफेरा, ठीक है। और यहीं पे यदि कोई वर्ड यूज कर ले क्या, वाटर वैस्कुलर सिस्टम, ठीक है, तो ये किस फाइलम के कैरेक्टरिस्टिक है वाटर वैस्कुलर सिस्टम का पाया जाना बच्चों, ये किसका है, एकाइनोडर्मेट्स का। तो सही ऑप्शन देखिए यहां पर पहला दे दिया सिलेंट्रेटा, तो सिलेंट्रेटा का कैरेक्टरिस्टिक नहीं है तो गलत हो गया। यहां पे फिर एनेलिडा दे दिया, इसका भी कैरेक्टरिस्टिक नहीं है तो गलत हो गया। ऑर्थोपोडा दे दिया, इसका भी कैरेक्टरिस्टिक नहीं है तो गलत हो गया। तो क्या है, किसका कैरेक्टरिस्टिक है, फोर्थ नंबर का, यानी कि इकाइनोडर्मेटा का क्या है बच्चों, ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। इसी वजह से हमारा सही आंसर कौन सा गया है इसमें, फोर्थ ऑप्शन चला गया। Which of the following are actively secreted into filtrate by tubular cells of nephron?
देखिए एक चीज ध्यान रखने वाली बात है, जब भी आ, हमें ये पूछा क्या है कि जो नेफ्रॉन की नलिकीय कोशिकाओं द्वारा फिल्ट्रेट में सक्रिय रूप से किसका स्त्रवण होता है, तो देखो सक्रिय रूप से एक चीज तो हमेशा ध्यान रखना कि जो ट्यूब्यूलर सीक्रेशन है, जो ट्यूबुलर सीक्रेशन की जो प्रोसेस है, जो ट्यूबुलर सीक्रेशन की जो प्रोसेस है, ये कैसी प्रोसेस है? एक्टिव प्रोसेस है, ठीक है। अब किसका सीक्रेशन होता है, देखो यहां पर पहले ऑप्शन में अगर हम देखें तो देखो पहले ऑप्शन में हमारे सामने कौन आ गया? सोडियम। सोडियम का एक्टिवली एब्जॉर्प्शन होता है। सोडियम एल्डोस्टेरोन हार्मोन नहीं है तो आगे जो है यूरिन में पास भी हो जाता है, बट अलग से उसे सीक्रेट नहीं किया जाता, इसलिए पहला ऑप्शन हो गया गलत। सेकंड ऑप्शन देखो, K plus N H three H plus, exactly यहां पर यह बिल्कुल सही बात है। पोटेशियम का भी हम क्या करते हैं, एक्टिवली सीक्रेशन करते हैं, एन एच थ्री का भी हम एक्टिवली सीक्रेशन करते हैं। इन दोनों के सीक्रेशन से या स्त्रावण से क्या मेंटेन होती है? ऑस्मोलैरिटी जो है उसे मेंटेन करने में मदद मिलती है। वहीं हम H plus का स्त्रावण करते हैं। किसका स्त्रावण करते हैं? H plus का स्त्रावण करते हैं। और H plus के सीक्रेशन से हमें किस चीज में मदद मिलती है? हमें ब्लड का बेसिकली जो पीएच रेगुलेशन है इसमें हमें क्या मिलती है? हेल्प मिलती है। जब भी H plus secret होगा तो बदले में किसे एब्जॉर्ब किया जाता है? रीएब्जॉर्ब बाइकार्बोनेट, यानी HCO3 negative को। तो HCO3 negative third option में आ गया। देखो नेगेटिव जो है उसका क्या होगा? सीक्रेशन नहीं होगा, एब्जॉर्प्शन जो है वो होता है। फिर वहीं यहां पर देखिए ग्लूकोज आ गया, ग्लूकोज का भी सीक्रेशन नहीं होता। आइडियल कंडीशन में मैक्सिमम जो है, मैक्सिमम क्या 100% जो है रीअब्जॉर्प्शन ग्लूकोज का पीसीटी में ही हो जाता है, तो इसका भी सीक्रेशन नहीं होता। इसीलिए हमारा करेक्ट आंसर यहां पर क्या क्या चला गया बच्चों? हमारा यहां पर आंसर चला गया सेकंड ऑप्शन। चले नेक्स्ट, देखिए मैच the following है। लैक्टियल्स की मैचिंग अगर हम लोग करें तो लैक्टियल्स आपको पता है क्या होती है। देखिए लैक्टियल्स क्या है बच्चों? लैक्टियल्स हमें पता है जो विलाई है, जो विलाई है, विलाई के अंदर एक लार्ज साइज की, एक लार्ज साइज की लिम्फ वेसल होती है, एक लार्ज साइज की लिम्फ वेसल होती है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, एक लार्ज साइज की लिम्फ वेसल है जिसे हम लोग किस नाम से जानते हैं, लैक्टियल के नाम से जानते हैं। लैक्टियल्स यानी ये लिम्फ वेसल्स किसके एब्जॉर्प्शन में मदद करती है, किसके एब्जॉर्प्शन में, किसके अवशोषण में मदद करती है? वसा के, यानी कि फैट के एब्जॉर्प्शन में मदद करती है। इसलिए लैक्टियल के सामने कौन होना चाहिए? इधर लिम्फ वेसल, तो इधर आ गया सेकंड। काइलोमाइक्रोन्स की बात की है तो बच्चों आपको पता है कि काइलोमाइक्रोन्स क्या है कि जो इंटेस्टाइनल सेल्स हैं, ये इस तरह से इंटेस्टाइनल जो सेल्स हैं, और इधर आ गई हमारी कौन? लैक्टियल, ये हो गई ल्यूमन। तो ल्यूमन में यहां पर क्या होते हैं? मिसेल्स, ठीक है, ये मिसेल्स हैं। ये मिसेल जब एंटर करते हैं किसमें? इस इंटेस्टाइन यानी आंत्र कोशिका में, इस आंत्र कोशिका में जिसे हम लोग एंटेरोसाइट्स भी हम किसे कहते हैं, जब ये इसके अंदर एंटर करते हैं तो यहां से ये जो लिपिड की जो मॉलिक्यूल है, ये जो लिपिड का मॉलिक्यूल है, इसके ऊपर किसकी कवरिंग आ जाती है? इसके ऊपर कवरिंग किसकी आ जाती है? प्रोटीन की कवरिंग आ जाती है। किसकी कवरिंग आ जाती है? प्रोटीन की कवरिंग आ जाती है। और इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बुलाते हैं? इस स्ट्रक्चर को जिसमें लिपिड प्लस प्रोटीन है, यानी कि ये क्या हो गया बेसिकली यहां पर protein coated, protein coated lipid molecule, इसे हम लोग किस नाम से जानते हैं? काइलोमाइक्रोन के नाम से। किस नाम से जानते हैं हम इसे? काइलोमाइक्रोन के नाम से जानते हैं। तो काइलोमाइक्रोन्स क्या हो गया? थर्ड नंबर, यानी कि प्रोटीन के लिए कोटेड लिपिड फर्स्ट आ गया इधर, सेकंड आ जाएगा इधर, थर्ड। माइक्रोविली आपको पता है इसकी वजह से कैसी अपीयरेंस मिलती है? ब्रश बॉर्डर, तो माइक्रोविली में आ गया फोर्थ। हेपेटिक लोब्यूल्स यानी कि यकृतीय पालिका किसकी यूनिट है? यकृत की, यानी कि क्या आ गया? फर्स्ट। तो सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फर्स्ट। पहले में क्या है? थर्ड से स्टार्ट हो रहा है, गलत हो गया। थर्ड से स्टार्ट हो रहा है, गलत हो गया। सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फर्स्ट, बस हमें भी यही ढूंढना है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फर्स्ट। इसीलिए आंसर क्या गया है इसका? Second option is the correct answer. Next, which of the following is not the function of hypothalamus? निम्न में से कौन सा कार्य हाइपोथैलेमस का नहीं है? हाइपोथैलेमस का कार्य कौन सा नहीं है बेटा? आपको पता है एनसीईआरटी के पॉइंट्स नहीं है। एंडोक्राइन कंट्रोल यानी कि अंतःस्रावी नियंत्रण बिल्कुल करता है। जब भी हम हाइपोथैलेमस को क्या बुलाते हैं, बेसिकली सुप्रा मास्टर ग्लैंड हम लोग इसे बुला सकते हैं, हेडमास्टर जो है वो भी हम इसे कह सकते हैं, क्योंकि पिट्यूटरी ग्लैंड को कंट्रोल करने के लिए इसकी जो न्यूरो न्यूक्लियाई है, न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स हैं, वो किसका फॉर्मेशन करते हैं? न्यूरो हार्मोन्स का। बिल्कुल सही बात है। थ्रस्ट सेंटर बिल्कुल होता है, थर्मोरेगुलेशन इसका मेन फंक्शन है, बट ऑकोस्टिक यानी कि श्रवण प्रतिवर्त जो है, ऑकोस्टिक यानी कि सुनने से रिलेटेड जो रिफ्लेक्स है, ये किसका फंक्शन हो गया? मिड ब्रेन का। ये हाइपोथैलेमस का फंक्शन नहीं है और हमसे भी क्या पूछा है, नॉट पूछ लिया, इसलिए हमने भी आंसर क्या देना है, सेकंड जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर आगे आ जाइए, फोर चैम्बर्ड हार्ट की बात हो रही है बेटा, तो आपको पता है फोर चैम्बर्ड हार्ट जो है वो बर्ड्स में और मैमल्स में पाया जाता है, और रेप्टाइल्स के अंदर जो एक्सेप्शन है वो कौन सा है, क्रोकोडाइल है। तो पहले में देखिए एम्फीबियन आ गया इसलिए गलत हो गया, उभयचर आ गया गलत हो गया, आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है। क्रोकोडाइल, बर्ड्स और मैमल्स यानी मगरमच्छ, पक्षी और स्तनधारी, ये हमारे पास यहां ऑप्शन आ जाता है। तो सेकंड ही हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन तीनों में हमें कैसा हृदय मिलेगा, चार कोष्ठीय, जिसके अंदर क्या मिलेंगे, फोर चैम्बर्ड मिलेंगे। इधर देखेंगे तो देखो लिजार्ड और स्नेक आ गया तो गलत हो गया, इधर भी लिजार्ड आ गया तो गलत हो गया, छिपकलियां आ गया इसलिए गलत हो गया, इधर सर्प और छिपकली आ गए तो गलत हो गए। तो सीधा करेक्ट आंसर क्या हो गया बच्चों इसका, मगरमच्छ, पक्षी, स्तनधारी, यानी क्रोकोडाइल, बर्ड्स एंड मैमल्स। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, हमें चार डायग्राम दे रखे हैं। एनिमल हिस्टोलॉजी से क्वेश्चन आता है, क्या बोल रहा है, the four diagrams A B C D given below represent four different types of animal tissue. नीचे दिए गए चार चित्रों ए बी सी डी तथा डी में चार प्रकार के प्राणी ऊतक दिखाए गए हैं, इनमें से किसी किस एक को नीचे दिए गए विकल्पों में से सही पहचाना गया है तथा उसके पाए जाने का स्थान व कार्य भी सही दे गए दिए गए हैं। किस विकल्प में, यानी कि हमारे सामने यहां पर देखिए टिश्यू, लोकेशन और फंक्शन, और उसे हमें डायग्राम के साथ मैच करना है। ए नंबर का टिश्यू देखिए यहां पर हमें दे रखा है, ये बी दे रखा है, इसी तरह से सी दे रखा है और इसी तरह से हमें क्या दे रखा है बच्चों, डी दे रखा है। अब हमें यहाँ पे करेक्ट मैचिंग जो है उसका क्या करना है, पता लगाना है। तो हम ऐसे क्वेश्चंस में आप क्या कीजिए, ऐसे क्वेश्चंस में क्योंकि आपको ऑप्शन से मैचिंग करनी है तो पहले ऑप्शन के हिसाब से क्वेश्चन को पढ़िए। आप यहाँ के कंटेंट में लिखने लगोगे तो टाइम वेस्ट होगा। जैसे कि हमें इनमें से छांटना है। पहला बोल रहा है ए पर एरियोलर टिश्यू, ये ए है आपके सामने, क्या ये एरियोलर टिश्यू है क्या? गलत है, तो गलत हो गया, पहला ऑप्शन आंसर नहीं जाएगा। बी पर बोन, क्या ये बोन है? फैट स्टोरेज एरिया लिखा हुआ है यहां पर, तो क्या ये बोन है? बिल्कुल नहीं है बोन, तो सेकंड भी गलत हो गया। थर्ड ऑप्शन देखिए, ए पर कंपाउंड एपिथेलियम, बिल्कुल सही बात है बच्चों, ये क्या है हमारा कंपाउंड एपिथेलियम है, या फिर मैं कहूं इसे ए पर क्या है, ये संयुक्त उपकला है, बिल्कुल है ए पर संयुक्त उपकला। क्या पाई जाती है स्किन पर? लोकेशन कंपाउंड एपिथेलियम की बिल्कुल स्किन पर उपस्थित होती है। और काम क्या है देखिए कंपाउंड एपिथेलियम का, कंपाउंड एपिथेलियम का जो मैक्सिमम फंक्शन है या जो मेन फंक्शन है वो क्या है बच्चों, प्रोटेक्शन है। यानी कि ये क्या करता है, एक तरह से प्रोटेक्शन का काम करता है, या हिंदी में मैं कहूं तो क्या क्या करता है, ये सुरक्षा देने का कार्य करता है। तो सही मैचिंग हो गई, ए पर कंपाउंड एपिथेलियम, लोकेशन भी सही मैच हो गई और फंक्शन भी सही मैच हो गया। तो हमें यहां पर आंसर कहां मिल गया, थर्ड ऑप्शन में ही हमें क्या मिल जाता है, आंसर मिल जाता है। डी पर बोल रहा है डेंस इरेगुलर कनेक्टिव टिश्यू, तो डी पर बिल्कुल डेंस इरेगुलर कनेक्टिव टिश्यू है, सघन अनियमित संयोजी ऊतक है। बट यहां पर क्या लिख दिया, उसका एग्जांपल टेंडन लिख दिया। तो क्या टेंडन डेंस इरेगुलर का एग्जांपल है क्या? नहीं है। तो बचा क्या हमारे पास में, थर्ड ऑप्शन। तो हमारा सही ऑप्शन कौन सा हो गया, थर्ड वाला। ठीक है, तो आंसर हो गया थर्ड। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Small region on the retina of the eye which contain only cones, यानी कि जो रेटिना का जो रीजन है, रेटिना के मध्य में एक छोटा सा गड्ढा होता है जिसमें केवल शंकु पाए जाते हैं, इसे क्या कहते हैं? तो आपको बच्चों पता है, ये इस तरह से जो है बेसिकली अगर मैं कहूं कि ये रेटिना है, तो रेटिना के यहाँ पर जो गड्ढा है और एक यहाँ से ऑप्टिक नर्व जो है वो अराइज होती है, तो इस गड्ढे को यहाँ पर जो एक तरह से जो डिप्रेशन है, एक तरह का जो डिप्रेशन है, इसको हम लोग क्या बुलाते हैं, इसे हम बुलाते हैं क्या, फोविया सेंट्रलिस बुलाते हैं। क्या बुलाते हैं हम इसे, फोविया सेंट्रलिस के नाम से जानते हैं। इस पर क्या पाए जाते हैं, केवल कोन्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, इस पर जो रोड्स हैं वो क्या माने जाते हैं, एब्सेंट माने जाते हैं। तो प्यूपिल आंसर हो ही नहीं सकता। ब्लाइंड स्पॉट तो जहां पर ना कोन्स पाए जाएं ना रोड्स पाए जाएं, तो ये भी गलत हो गया। तो टू एंड थ्री होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो सही आंसर कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, गलत आ, किसी का हुआ तो नहीं। इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन के रिगार्डिंग बात की गई है। इरिथ्रोपोइटिन, देखिए एरिथ्रोपोइटिन क्या काम करता है, बेसिकली जो आरबीसी, जो कि रेड ब्लड कॉर्पस्कल्स हैं, इसका जो निर्माण है, यानी कि आरबीसी का जो निर्माण है उसे क्या कर देता है, बढ़ा देता है। आरबीसी के निर्माण को, इरिथ्रोपोइसिस को इंक्रीज कर देता है। कौन सा हार्मोन, इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन। कहां से सीक्रेट होता है इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन? तो आपको पता है इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन होगा जेजी सेल्स ऑफ किडनी से, यानी कि किडनी की जो जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स हैं वहां से इसका क्या होता है, सीक्रेशन होता है। किसी का गलत हो ही नहीं सकता। नेक्स्ट, जॉइंट्स के रिगार्डिंग बात की गई है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, आपको पता है बेटा। देखो क्या पूछा है यहाँ पे आपसे जॉइंट्स के रिगार्डिंग कि बॉल एंड सॉकेट जॉइंट, तो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट जिसमें एक बॉल सॉकेट में फिट हो, तो देखो कौन सा है हमारा शोल्डर जॉइंट, तो बिल्कुल इसी के सामने इसी का सही आंसर दे रखा है। हिंज जॉइंट जो केवल क्या हो, एक पॉइंट के बाद जाकर के टर्न ना हो, ये पूरा 360 डिग्री में जा सकता है। और हिंज जॉइंट जो है हम आ, हमारे एक्सिस को 180 डिग्री पर मूव करवा सकता है। तो अब आप देखो इसके बाद ये क्या हो रहा है, आगे की तरफ नहीं मुड़ रहा। तो ऐसे ही हमारे घुटने में, नी में भी इस तरह का जॉइंट होता है। तो कौन सा हो गया हिंज जॉइंट का, देखो यानी कब्जा संधि का एग्जाम्पल कौन सा हो गया, घुटने में जो जॉइंट है वो। पाइवट जॉइंट, पाइवट जॉइंट देखिए, पाइवट जॉइंट क्या है, जिसमें कैसी आ, हमें किस तरह का मूवमेंट मिल सके, हमें रोटेशनल मूवमेंट मिल सके, जिसमें अगर हम लोग देखें तो एटलस और एक्सिस जो वर्टिब्रीज हैं, जो कि हमारे स्कल की वर्टिब्रीज हैं, उन दोनों के अंदर कौन सा जॉइंट पाया जाता है, पाइवट जॉइंट क्या होता है, पाया जाता है, इसलिए थर्ड हो गया। फाइब्रस जॉइंट, फाइब्रस जॉइंट जैसा क्या हो गया, एक तरह से इमूवेबल जॉइंट है जिसमें मूवमेंट नहीं हो सकते। और ये किसके बीच में है, हमारे क्रेनियम जो बोन्स हैं उनमें जो सूचर जॉइंट प्रेजेंट होता है वो किसका एग्जाम्पल है, फाइब्रस जॉइंट का एग्जाम्पल है। तो फाइब्रस जॉइंट क्या हो गया, फोर्थ। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, वन टू थ्री फोर, तो वन टू थ्री फोर, ये देखो वन टू थ्री फोर, तो first option is the correct answer. आगे चलें नेक्स्ट। अब देखो ये पूछा है कि आरबी जो ब्लड ग्रुप के एंटीजन होते हैं, ब्लड ग्रुप के एंटीजन्स होते हैं वो कहां पर पाए जाते हैं। तो देखो ब्लड ग्रुप के लिए जो रिस्पॉन्सिबल एंटीजन्स होते हैं, जिनके कारण हम क्या कहते हैं कि ब्लड ग्रुप है टिपिकल, चाहे ए ब्लड ग्रुप हो चाहे बी ब्लड ग्रुप हो, ए बी हो, यानी दोनों का पाया जाना, तो वो कहाँ पे उपस्थित होंगे। तो देखो वो कहाँ पे उपस्थित होते हैं बच्चों, जो आरबीसी की जो सरफेस है, हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल पे होंगे नहीं, प्लाज्मा के प्रोटीन में तो क्या पाई जाती है, एंटीबॉडी उपस्थित होती है, और ब्लड प्लेटलेट्स में तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो आरबीसी की जो सतह है, इस तरह से अगर हम आरबीसी को देखें तो आरबीसी की जो मेम्ब्रेन होती है यहां पर पाया जाएगा, जैसे ए पाया गया तो इसे हम कौन सा ब्लड ग्रुप मान लेंगे, इसे हम कौन सा ब्लड ग्रुप नाम दे देते हैं। देखो अगर ए पाया गया तो हम इसे कौन सा ब्लड ग्रुप कह देंगे, ए ब्लड ग्रुप कह देंगे। तो कहां पाए जाते हैं, आरबीसी की मेम्ब्रेन पर पाए जाते हैं, या फिर हम क्या कह सकते हैं, सतह पर। चले नेक्स्ट, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, कोई कंफ्यूजन है ही नहीं कि जो नेफ्रॉन्स हैं वो क्या है, किडनी की, यानी कि जो बेसिकली नेफ्रॉन है वो वृक्कों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट जो होती है किडनी की वो कौन होती है, नेफ्रॉन होती है। तो न्यूरॉन नहीं होगा, बोमन कैप्सूल नेफ्रॉन का पार्ट है पर पूरा नहीं बात हो रही है यहाँ पर। एलओएच भी नेफ्रॉन का पार्ट है, तो बट क्या एलओएच ही इकाई थोड़ी है, इकाई में तो पूरा नेफ्रॉन आएगा, इसलिए आंसर क्या गया, सेकंड ऑप्शन। ठीक है, ये भी किसी का गलत नहीं हुआ होगा।
आगे आ जाओ, इनकरेक्ट ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। तो देखिए कैसे सेलेक्ट करेंगे, ध्यान देने वाली बात है। इनकरेक्ट की बात हो रही है, इनकरेक्ट की। तो कॉन्डम की बात जब हम करें तो कैसा मेथड है कॉन्डम, किस तरीके का मेथड है? देखिए बैरियर मेथड है। कॉन्डम क्या है? एक अवरोध विधि है। तो पहला वाला तो क्या हो गया, ट्रू हो गया। हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी, एनसीईआरटी में साफ तौर पर इसे इसका एग्जाम्पल प्रोजेस्टार्स लिखा हुआ है, ठीक है। तो हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी का एग्जाम्पल क्या हो गया, प्रोजेस्टासर्ट। तो प्रोजेस्टाट जो है किसका एग्जाम्पल हो गया, हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी का, जो कि स्पर्म्स का फैगोसाइटोसिस बढ़ा देता है। फिर कॉपर रिलीजिंग आईयूडी की बात करें तो देखिए मल्टीलोड 375 वो किसका एग्जाम्पल हो गया, कॉपर रिलीजिंग का। तो ऊपर वाले फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, यानी कि ये तीनों, ये तीनों की तीनों क्या हैं, सही हैं। बट वैसेक्टोमी, यानी कि देखिए वैसेक्टोमी क्या है, वी से क्या, वास डेफरेंस। तो वास डेफरेंस किसमें होती है, नर में, यानी कि किसमें होगी, मेल्स में। तो मेल्स में जो स्टरलाइजेशन का मेथड है या जो सर्जिकल मेथड है जिसमें वास डेफरेंस को काट दिया जाता हो या बांध दिया जाता हो, जिसके कारण गैमेट्स का ट्रांसपोर्ट ही नहीं हो पाता ऑर्गन से, या फिर हम कहें तो उनकी बेसिकली जो गैमेट्स हैं वो ऑर्गन से अपनी बाहर जो उनकी लोकेशन है वहां पर नहीं जा पाते। तो वैसेक्टोमी एक स्टरलाइजेशन मेथड है किसमें, मेल्स में। पर यहाँ क्या दे रखा है, वुमन यानी महिलाएं, तो गलत हो गया और हमसे भी गलत ही पूछा है, इसलिए हमारा सही आंसर क्या हुआ, fourth is the correct answer. चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट की बात करें, एनसीईआरटी का क्लियर कट डायग्राम है बच्चों। तीन चीजें वहां पर बता रखी है हमें। एक जो लेयर है वो तो किसको शो करती है, जोना पेलुसीडा को शो करेगी। तो ये लेयर किसको शो कर रही है, ये जेडपी को शो कर रही है। बी किसको शो कर रहा है, कोरोना रेडिएटा को शो कर रहा है। और सी क्या है, पेरीविटलाइन स्पेस जो है उसकी बात हो रही है, पेरीविटलाइन स्पेस की बात हो रही है। तो बस देख लीजिए, ए पर जेडपी, तो देखो ए पर जेडपी जेडपी, तो नीचे वाले हो गए दोनों गलत। बी पर क्या है, कोरोना रेडिएटा, तो सेकंड ऑप्शन जो है हमारा क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। और सी क्या हो गया, पेरीविटलाइन स्पेस। तो क्या होता है एग्जैक्टली के अंदर अगर हम लोग देखें तो इस तरह की मेम्ब्रेन है, ये बाहर वाली मेम्ब्रेन क्या हो जाती है, जेडपी। इसके बाहर कोरोना रेडिएटा सेल्स होती हैं जो कि जब ओवम ओवरी में होता है तो वहां से कुछ ग्रेनुलोसा सेल जो ओवम के साथ में जिसका ओवुलेशन हो जाता है, ओवम से जो चिपकी रहती हैं, वो फिर क्या कहलाती हैं, कोरोना रेडिएटा सेल्स कहलाती हैं। एक्रोसोम में जो हाइलुरोनिडेज एंजाइम है वो यहाँ पर इनके हटाने में मदद करता है। फाइनली जैसे ही स्पर्म, जैसे ही स्पर्म जेडपी को छूता है तो जेडपी को छूने के साथ जो इसकी अंदर की जो मेम्ब्रेन है उसका क्या हो जाता है, डीपोलराइजेशन हो जाता है।
ठीक है। और ये जो स्पेस है, ये जो स्पेस है ये वाला जिसे हम क्या बुलाते हैं, पेरीविटेलाइन स्पेस, यहां पर किसका फॉर्मेशन हो जाता है, एक ऐसी मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन हो जाता है जो क्या कहलाती है, फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन कहलाती है, ठीक है। तो एक जनरल मैंने एक एक्स्ट्रा पॉइंट्स कुछ बता दिए। तो सही आंसर कौन सा हो गया, जोना पेलिसुडा, कोरोना रेडिएटा और पर परिपीतक अवकाश जिसे पेरीविटेलाइन स्पेस भी हम कहते हैं। चलिए next, cocaine is obtained from coca plant, Erythroxylum coca, native to, NCERT का पॉइंट है, क्लियर कट, यानी कि जो इरिथ्रोजाइलम प्लांट जो है, इरिथ्रोजाइलम कोका जो है, वो कौन से देश का नेटिव, नेटिव का मतलब मूल पौधा है या मूल पेड़ है। तो देखिए साफ एनसीईआरटी लिखती है कि ये किसका नेटिव होता है, साउथ अमेरिका का नेटिव है। किसका नेटिव है ये, दक्षिण अमेरिका का नेटिव है या वहां का मूलभूत पौधा है, मेनली वहां पर पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट, पेडिग्री एनालिसिस की बात करें। पेडिग्री हमें दे रखी है, देखिए मेल फीमेल यहां पर हमें शो कर रखा है, तो हमें पता लगाना है कि कौन सा, बेसिकली हम इन तीनों की बात करें तो इन तीनों की तीनों, ये तीनों की तीनों क्या है, ये तीनों की तीनों कौन है, नॉन डिजीज्ड, ये क्या है, डिजीज्ड, ठीक है। तो जो भी हमें ऑप्शंस दे रखे हैं उन्हें हम लोग रख के देखें तो देखिए पहला ऑप्शन है X linked dominant. X link dominant की अगर बात की जाए तो देखो एक्स लिंक डोमिनेंट डिजीज होती तो यहां पर जैसे कि ये क्या हो गया बेसिकली एक्स वाई और ये क्या हो गई, फीमेल हो गई। तो अगर क्या होता, एक्स लिंक डोमिनेंट डिजीज होती तो मदर जो है, यानी कि जो मदर जो है वो क्या होती, डिजीज्ड होती। बट अभी मदर कैसी दे रखी है हमें, नॉन डिजीज दे रखी है, यानी कि मदर बीमार नहीं है, क्योंकि अगर एक्स के डोमिनेंट में वो बीमारी होती तो ऑब्वियसली मदर क्या है, क्या होती, डिजीज्ड होती, क्योंकि यहां से जो है एक्स का जो डोमिनेंट क्रोमोसोम है वो कहां आता, किसी ना किसी में आता, तो मदर में भी वो क्या होती, डिजीज पाई जाती। मदर चाहे होमोजाइगस होती चाहे हेटेरोजाइगस, मतलब अगर होमोजाइगस भी है तो ऑब्वियसली अगर डोमिनेंट पे है तो वो डिजीज होती, पर ये क्या यहाँ पे दे रखी है हमें, नॉर्मल। तो पहला ऑप्शन जो है उसकी संभावना हो जाती है खत्म। एक्स लिंक्ड रेसेसिव की बात हम लोग करें तो देखो X link recessive, X link recessive को अगर हम देखें तो देखो एक्स लिंक रिसेसिव को हमने ऐसे मान लिया, ठीक है, एक्स एक्स, यहां पर हमने एक छोटा सा सी मान लिया, ठीक है। अब देखो ये एक्स वाई कंडीशन, यहां पर आप क्या देख पा रहे हैं कि ये क्या है, डिजीज्ड है। ये डिजीज्ड है मतलब कि क्या होना चाहिए यहाँ पे composition X small C small C. Small C मतलब एक मैंने यहाँ पर एक एक्स लिंक रिसेसिव जो डिजीज है कलर ब्लाइंडनेस, उसका एग्जांपल ले लिया। तो अब आप देखिए ध्यान से, ये जो डॉटर है इसमें एक एक्स क्रोमोसोम तो कहां से आएगा, इधर से, एक एक्स क्रोमोसोम कहां से आएगा, इधर से। तो कायदे से अगर हम बात करें, कायदे से अगर हम बात करें तो इधर से मान लेते हैं कि ये एक्स सी इधर आ गया, तो इधर से भी कैसा आना चाहिए, एक्स सी आना चाहिए, यानी कि एक इधर से आना चाहिए तो एक इधर से आना चाहिए। और आपको ये बात पता है कि हेमीजाइगस कंडीशन में, यानी कि अगर यहां से भी डिजीज्ड वाला क्रोमोसोम, अगर यहां से भी एक्स क्रोमोसोम आता, यानी कि फादर से यदि एक्स क्रोमोसोम यहां से आता तो यहां पर फादर भी क्या होते, फादर को भी ये रोग होता या फादर भी को भी क्या होते, डिजीज्ड होते। बट क्या यहां पर पिताजी को बीमारी है? नहीं है। सिंपल सी बात है यार, एक्स लिंक डोमिनेंट यानी एक्स क्रोमोसोम डोमिनेंट पर डिजीज होती तो मदर बीमार होती, ठीक है। एक्स लिंक रिसेसिव मानते और डॉटर में बीमारी बता रखी है, यानी डॉटर में एक्स एक्स क्रोमोसोम आया होगा। मान लेते हैं कि मदर में एक्स एक्स क्रोमोसोम है, रिसेसिव डिसऑर्डर है, तो मदर कैरियर हो गई और उसने अपना एक डिजीज क्रोमोसोम पास कर दिया। बट रिसेसिव डिजीज होने के लिए दो एक्स क्रोमोसोम आने चाहिए, होमोजाइगस कंडीशन होनी चाहिए रिसेसिव वाले, तो फादर से भी जो एक्स क्रोमोसोम आएगा वो भी कैसा होगा, डिजीज जीन उस पर पाया जाना चाहिए। तो फादर पे अगर आपको पता है एक्स लिंक रिसेसिव जो है वो मेल उसके लिए क्या होता है, कैरियर नहीं होता, क्या होता है बल्कि डिजीज होता है। पर यहां पे फादर को कोई बीमारी नहीं है, इसीलिए हमारी ये संभावना भी क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है। ऑटोसोमल डोमिनेंट, अब डोमिनेंट होता, डोमिनेंट जीन है, capital T capital T gene है, तो यहां पर देखो अगर डोमिनेंट होता तो किसी में भी डिजीज हो जाती, ये भी हो सकती थी कंडीशन, ये भी कंडीशन हो सकती थी, ठीक है, ये भी कंडीशन हो सकती थी, कैसी भी कंडीशन हो जाती। पर अगर डोमिनेंट होता तो दोनों जनकों में से कोई ना कोई बीमार जरूर होता। तो ये कंडीशन भी हमारी क्या हो जाती है, यहां पर कैंसिल आउट हो जाती है। सही कंडीशन देखो कौन सी हो सकती है हमारी, ऑटोसोमल रिसेसिव। दोनों की दोनों कैरियर हो सकते हैं, capital T small T, capital T small T. यहां से, यहां से ये जो टी क्रोमोसोम है, यहां से ये जो टी है ये इधर आ गया, और यहां से जो टी है वो इधर आ गया, स्मॉल टी स्मॉल टी, यानी कि अब ये क्या हो गया, होमोजाइगस जाइगस रिसेसिव, और होमोजाइगस रिसेसिव है तो मतलब क्या हो गया, रोग हो गया इसको। तो बात आ रही है समझ में? इसी तरह से हमें इस पेडिग्री का सही आंसर पता चलता है। Next, which is non infectious disease is the major cause of death, यानी कि कौन सा असंक्रामक रोग मृत्यु का मुख्य कारक है। जो हमारा चैप्टर है ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज, मानव रोग वाला, उसमें साफ तौर पर लिखा हुआ है कि नॉन इन्फेक्शियस डिजीजेस में जिस डिजीज की वजह से अधिकांश मौतें होती हैं वो बीमारी कौन सी है, कैंसर बीमारी है। और हमें इस इंफॉर्मेशन से भी हम फोर्थ आंसर लगा सकते हैं। और अगर हमें ये इंफॉर्मेशन नहीं याद तो आप देखिए एड्स एक संक्रामक रोग है तो गलत हो गया, निमोनिया एक इन्फेक्शियस डिजीज है या संक्रामक रोग है तो गलत हो गया, टाइफॉइड एक इन्फेक्शियस डिजीज है या संक्रामक रोग है तो गलत हो गया। तो नॉन इन्फेक्शियस डिजीज यहां पर चारों ऑप्शन में से कहां दे रखी है, फोर्थ ऑप्शन में दे रखी है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, कैंसर। चले नेक्स्ट, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आऊं मैं। बर्थ कैनाल की बात की है बच्चों, तो बर्थ कैनाल की बात की जाए तो साफ तौर पर हमें एनसीईआरटी में पता है कि बर्थ कैनाल क्या होती है। Birth canal is equals to cervix plus vagina को क्या कहा गया है, बर्थ कैनाल कहा जाता है। तो सर्विक्स प्लस वेजाइना, सर्विक्स को हिंदी में हम किस नाम से जानते हैं, ग्रीवा नाल के नाम से जानते हैं। वेजाइना को क्या बुलाया जाता है, योनि बुलाया जाता है। तो देख लीजिए पहले में सर्विक्स एंड यूट्रस आ गया, गलत हो गया। सर्विक्स एंड फेलोपियन ट्यूब आ गया, गलत हो गया। थर्ड पे हमें सही आंसर बच्चों मिल गया, तो इसलिए हमारा सही आंसर कौन सा है, थर्ड ऑप्शन। चले नेक्स्ट, एमटीपी, यानी एमटीपी की फुल फॉर्म क्या है आपको पता है? अबॉर्ट किसका, एमटीपी का फुल फॉर्म हमारे रिप्रोडक्टिव हेल्थ का क्वेश्चन है ये। एमटीपी को किस नाम से जाना जाता है, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी। तो मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी जो है, या जिसे हम क्या कहते हैं, एबॉर्शन के नाम से हम जिसे जानते हैं, ये इसे रोकने के लिए, इसका मिसयूज रोकने के लिए जो कानून लागू किया गया वो कौन से टाइम पीरियड में लागू किया गया, साफ तौर पर एनसीईआरटी में लिखा हुआ है 1971 में गवर्नमेंट ने एमटीपी के लिए एक्ट लागू किया गया, जिसमें फीमेल फिटिसाइड्स वगैरह हैं या कुछ कंडीशंस वहां पर दी गई कि इन कंडीशंस में अगर फीमेल चाहे तो वो मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी का यूज करके एबॉर्शन कर सकती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, यहां पर अगर हम लोग देखें बच्चों तो देखिए, infertility cases either due to inability of the male partner to inseminate the female or due to very low sperm counts in ejaculates could be corrected by। बंध्यता के ऐसे मामलों जिनमें पुरुष स्त्री को वीर्य सेचित कर सकने के योग्य नहीं है अथवा स्खलित वीर्य में शुक्राणुओं की संख्या बहुत कम है, तो ऐसे दोष का निवारण किससे किया जाता है? ध्यान रखना, जो बेसिकली असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्निक्स हैं उनमें इन विट्रो फर्टिलाइजेशन की बात हो रही है और इन वीवो की बात हो रही है। इन विट्रो में तो टेस्ट ट्यूब बेबी की बात होगी, ठीक है। इन वीवो में हमारी दो कंडीशन एनसीईआरटी में दे रखी है, एक क्या गिफ्ट, यानी ऐसी फीमेल जो खुद एक वाइबल ओवम पैदा नहीं कर सकती बट फर्टिलाइजेशन के लिए और उसके इम्प्लांटेशन के लिए, यानी रोपण के लिए और निषेचन के लिए एक पूरा परफेक्ट वातावरण दे सकती है। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, डोनर वुमन से ओवम कलेक्ट करके फेलोपियन ट्यूब में रख लेते हैं, हमने उसे गिफ्ट दे दिया, तो क्या बोला जाता है इसे? Gift, G I F T, gamete intrafallopian transfer. अब अगर प्रॉब्लम मेल में हो, मेल में स्पर्म काउंट बहुत कम है, मेल जो है वो पर्टिकुलरली उसके सीमन में स्पर्म्स कम है, या मेल के में इनफर्टिलिटी है, तो ऐसे केसेस में हम लोग जिस टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं वो टेक्निक कहलाती है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, यानी कि कृत्रिम क्या वीर्य सेचन, जिसमें हम या तो किसी डोनर से या उसी मेल के कंसंट्रेटेड सीमन को यूज करते हैं और आर्टिफिशियल तरीके से सर्विक्स या कई बार यूट्रस में सीमन को डिस्चार्ज करवा देते हैं ताकि जो स्पर्म्स हैं वो वहां पर पहुंच पाए। तो शॉर्ट में हम आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन को किस नाम से जानते हैं? एआई के नाम से जानते हैं। इसलिए करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? First option is the correct answer. आगे आ जाइए, वेस्टिजियल ऑर्गन्स का सिलेक्शन करना है आपको या मानव के अवशेषी अंगों को पहचानना है। तो मानव के अवशेषी अंगों की बात करें बच्चों तो देखो थर्ड मोलर जो है वो एक वेस्टिजियल ऑर्गन है, तो ये सिलेक्शन में आ गया। ईयर पिन्ना, ईयर पिन्ना एक अवशेषी अंग नहीं है। ईयर पिन्ना की मसल्स वर्ड यूज होता तो हम उसे क्या मानते, वेस्टिजियल ऑर्गन कह सकते थे, बट ये वेस्टिजियल ऑर्गन नहीं है। सेगमेंटेड मसल्स ऑफ एब्डोमेन 100% इसे क्या माना जाता है? उदर की खंडी पेशियों को एक अवशेषी अंग, अवशोषी अंग यहां पर हो गया। इसको थोड़ा सा हम कर लें तो हम इसे क्या कह देंगे, अवशेषी अंग। अवशेषी अंगों का चयन करें तो सेगमेंटेड मसल्स जो है एब्डोमेन की, ये भी क्या होती है, बेसिकली वेस्टिजियल ऑर्गन है। और जो कॉकिक्स है, कॉकिक्स जो है ये भी कैसा माना जाता है, वेस्टिजियल ऑर्गन की कैटेगरी में रखा जाता है। तो ए, ए के बाद सी और सी के बाद डी, ये तीनों के तीनों क्या है, वेस्टिजियल ऑर्गन है। इसीलिए आंसर क्या गया इसका, थर्ड ऑप्शन चला गया।
करेक्ट ऑर्डर देखना है स्पर्मेटोजेनेसिस का, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, आपको पता है। सबसे पहले कौन आएगा? स्पर्मेटोगोनिया। सबसे पहले कौन? टू एन वाली कौन? स्पर्मेटोगोनिया। स्पर्मेटोगोनिया में ग्रोथ फेज के बाद किसका फॉर्मेशन होगा? प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स का, जो कि कितनी होंगी? वापस से टू एन होंगी। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से में क्या होगा? मियोसिस फर्स्ट होगा, और मियोसिस फर्स्ट से होने के बाद किसका फॉर्मेशन होगा? बेसिकली सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स का। फिर किसका फॉर्मेशन होगा? स्पर्मेटिड का। और फिर किसका फॉर्मेशन होगा? स्पर्म का। और यहां पे आपको पता है ये भी क्या होगा? बेसिकली ये क्या होगा? एन, ये भी एन होगा और ये भी एन होगा। तो सही ऑर्डर हम देखें, स्पर्मेटोगोनिया स्पर्मेटिड गलत हो गया, spermatogonia primary spermatocyte spermatid sperm, ठीक है, हम इसे कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट नहीं दिया पर फिर भी ऑर्डर जो है वो करेक्ट है। थर्ड वाला देखिए, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट पहले दे दिया, गलत हो गया। स्पर्मेटोगोनिया प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट स्पर्म जो है तो क्या हो गया बेसिकली, ये भी स्पर्मेटोगोनिया के बाद प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट फिर स्पर्म दे दिया जो कि गलत हो गया। तो सही आंसर कहां पे मिला हमें? सेकंड ऑप्शन जो है वो हमारा क्या हो गया, सही आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले बच्चों। इंडस्ट्रियल मेलानिज्म या औद्योगिक अतिकृष्णता की घटना किसे दर्शाती है? साफ तौर पे हमें एनसीईआरटी में क्या देखने को मिलता है कि जो इंडस्ट्रियल मेलानिज्म है वो किसे शो करता है? नेचुरल सिलेक्शन के प्रोसेस को शो करता है। मैं अगर आपको बताऊं कि होता क्या है प्रोसेस, तो इंग्लैंड के अंदर औद्योगिक क्रांति या जो इंडस्ट्रियलाइजेशन था उससे पहले जो व्हाइट मॉथ थी, जो व्हाइट मॉथ थी और वहां पर कौन सी मॉथ थी, ब्लैक मॉथ थी, तो इन दोनों में से किसका सिलेक्शन पहले हुआ था? क्योंकि जो ट्री के बैकग्राउंड जो थे वो कैसे हुआ करते थे, बेसिकली व्हाइट हो जाते थे ट्री के बैकग्राउंड, क्योंकि वहां पर धुआं जो था फैक्ट्री से निकलने वाला वो जमा नहीं था, तो व्हाइट मॉथ जो थी वो उस बेसिकली उस बैकग्राउंड में क्या हो जाती थी, हाइड कर जाती थी, और ब्राउन मॉथ जी, मॉथ जो थी वो प्रेडेटर्स द्वारा उसे खा लिया जाता था। बट इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद में केस उल्टा हो गया, जो ट्रंक जो है पेड़ के वो कैसे हो गए, डार्क हो गए। तो इसका फायदा कैमोफ्लेज में किसने उठाया, डार्क कलर मॉथ ने उठाया, और जो व्हाइट मॉथ जो थी वो उस डार्क बैकग्राउंड में दिखाई देने लग गई और उसके प्रेडेटर्स ने उसे खाना शुरू कर दिया। तो इसमें देखिए पहले नेचर ने, औद्योगिक क्रांति नहीं थी उससे पहले नेचर ने किसी और को सिलेक्ट किया, बाद में नेचर ने किसी और को सिलेक्ट किया। तो इसलिए इंडस्ट्रियल मेलानिज्म का जो प्रोसेस है वो किसे शो करता है, बेसिकली किसे शो करता है, नेचुरल सिलेक्शन को शो करता है। ठीक है, बाकी का तो यहाँ पे कोई लॉजिक बैठता ही नहीं है। तो सही आंसर जो है वो क्या हो जाएगा बच्चों, सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा हमारा फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, चले नेक्स्ट। टेस्ट क्रॉस की बात की है तो देखो टेस्ट क्रॉस किस किस के बीच में करवाया जाता है? F1 hybrid. ठीक है, देखिए कैपिटल टी कैपिटल टी, इसका क्रॉस करवा रहे हैं हम स्मॉल टी स्मॉल टी। पहले हमें कौन सी हाइब्रिड मिलेगी यहाँ पर? कैपिटल टी स्मॉल टी मिलेगा। ये कौन सा हाइब्रिड हो गया? F1 hybrid हो गया। ये कौन सा पेरेंट है? ये पेरेंट है होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट। तो देखिए टेस्ट क्रॉस की हम बात कर रहे हैं, तो टेस्ट क्रॉस में हम क्या करेंगे? F1 का क्रॉस किससे कराएंगे? कैपिटल टी, F1 का क्रॉस किससे कराएंगे हम? होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट से जब हम ये क्रॉस करवाएंगे इन दोनों के बीच में, तो ये क्रॉस क्या कहलाएगा? ये वाला जो क्रॉस है ये क्रॉस क्या कहलाएगा? टेस्ट क्रॉस कहलाएगा। ठीक है, तो कहां पे दे रखा है? पहले ऑप्शन में F1 recessive और F2 dominant, तो गलत हो गया ये। सेकंड में अगर हम बात करें तो F2 recessive F3 dominant गलत हो गया। F1 hybrid, ये देखिए F1 hybrid है दोनों का, और होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट, ये होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट है, तो सही आंसर जो है वो हमें कहां मिल गया? थर्ड ऑप्शन में मिल जाएगा। इधर हेटेरोजाइगस दे दिया इसलिए ये नहीं होगा। ठीक है, चलें नेक्स्ट। देखिए अब पूछा है कि कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है। एक्टिव इम्यूनिटी जो डेवलप होती है वो एक लैग पीरियड के बाद डेवलप होती है, यानी सक्रिय प्रतिरक्षा एक सुसुप्त काल के बाद उत्पन्न होती है। कोविड वैक्सीन का माहौल चल रहा है, वैक्सीन हम क्यों लगवाते हैं? ताकि हमारी बॉडी एक बार एक्सपोजर कर ले उस एंटीजन का जो आगे चल के हमें बीमार कर सकता है। उसके एक्सपोजर से हमारी बॉडी में कुछ समय के बाद में एक इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है उसके लिए, तो एक टाइम पीरियड लगता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? सुसुप्त काल, यानी कि लैग पीरियड। तो पहला स्टेटमेंट सही है, हमसे गलत पूछा है। Active immunity is very effective in immunodeficient host. सक्रिय प्रतिरक्षा प्रतिरक्षा कमजोर मेजबान में बहुत प्रभावी होती है। ये बात बिल्कुल गलत हो गई, क्योंकि आपको पता है कि जैसे कोई व्यक्ति एड्स से पीड़ित है तो उसके अंदर इम्यूनिटी जो है वो बहुत वीक है, ऐसे में एक्टिव इम्यूनिटी उसके अंदर डेवलप नहीं हो पाएगी। तो इम्यूनोडेफिशिएंट जो पहले से ही है उसके अंदर एक्टिव इम्यूनिटी जो है वो बेसिकली आ, क्या है, हेल्पफुल नहीं होती। पैसिव इम्यूनिटी जो है ट्रीटमेंट ऑफ इन्फेक्शन के लिए यूज में की जाती है, बिल्कुल सही बात है। अगर हम देखें पैसिव इम्यूनिटी यानी निष्क्रिय प्रतिरक्षा, जिसमें हम बनी बनाई एंटीबॉडीज किसी व्यक्ति को देते हैं, तो उसका रोल क्या है? जैसे रेबीज का इन्फेक्शन है तो उसके लिए हम किसका यूज कर रहे हैं? पैसिव इम्यूनिटी का यूज कर रहे हैं। टिटनस का इंजेक्शन लगवाते हैं, पैसिव इम्यूनिटी का हम लोग यूज करते हैं कई बार। तो पैसिव इम्यूनिटी जो है वो इन्फेक्शन जो है उसको रोकने के लिए उसके पैसिव इम्यूनिटी रेडीमेड एंटीबॉडीज होती हैं जो कि उस एंटीजन को न्यूट्रलाइज कर देती हैं। तो बिल्कुल सही बात है, इन्फेक्शन को रोकने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, तो ये बात भी सही हो गई। No immunological memory is found in passive immunity, निष्क्रिय प्रतिरक्षा द्वारा प्रतिरक्षा स्मृति का निर्माण नहीं होता, बिल्कुल सही बात है, नहीं होता। तो यहाँ पर आप देखिए पहला सही है, तीसरा सही है, चौथा सही है। गलत कौन सा हो गया कि सक्रिय प्रतिरक्षा प्रतिरक्षा कमजोर मेजबान में अधिक प्रभावी बोला है इम्यूनोडेफिशिएंट में, तो इसलिए गलत कथन सेकंड हो गया, गलत ही पूछा है तो सही आंसर कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन। फिर सेक्शन ए में हमारा last question, which type of breeding allows the desirable qualities of two different breeds to be compound? निम्न में से प्रजनन की कौन सी विधि दो विभिन्न नस्लों के वांछनीय गुणों के संयोजन में सहायक होती है? दो ब्रीड्स की यहाँ पर बात हो रही है, तो जब दो ब्रीड्स के अच्छे कैरेक्टर हम लोग यूज कर रहे हैं कॉमन बना करके, तो इसको हम लोग क्या कहलाते हैं बच्चों, क्या कहते हैं हम इसे? क्रॉस ब्रीडिंग कहते हैं। क्या कहते हैं हम इसे? क्रॉस ब्रीडिंग के नाम से जानते हैं। इसीलिए आंसर कौन सा आया? फोर्थ ऑप्शन आया। बाकी एनसीईआरटी में आपने पढ़ा ही है कि इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन कहाँ किसमें हो गया, जैसे खच्चर यानी म्यूल का हमने फॉर्मेशन करवाया, अलग-अलग स्पीशीज को यूज किया, ठीक है। इनब्रीडिंग यानी कि सेम ही ब्रीड में हम लोगों ने क्या किया, यूज किया। तो जो करेक्ट आंसर है, दो ब्रीड्स की डिजायरेबल क्वालिटीज को एक ही में कॉमनली हमें लगाना अगर यूज करना हो तो सही आंसर कौन सा हो गया, क्रॉस ब्रीडिंग। सेक्शन ए की बात वहां पे खत्म होती है। अब लास्ट हमारे सामने सेक्शन बी के कुछ क्वेश्चंस बचे हैं। क्या है देखिए, वही पैटर्न, नए पैटर्न के हिसाब से इसमें से केवल आपको 10 क्वेश्चन सही करने हैं। बहुत ही अच्छे से क्वेश्चंस हैं। पहला डायग्राम हमें किसको शो कर रहा है? पहला डायग्राम एक्टिन मॉलिक्यूल को यहाँ पर शो कर रहा है, एक्टिन प्रोटीन को क्या कर रहा है, शो कर रहा है। लेबलिंग की हुई है पार्ट्स की, आपको बताना है उसी सीक्वेंस में कौन सा सीक्वेंस यहाँ पर लेना है आपको, ए से सी के सीक्वेंस में। तो देखो ए कौन सा हो गया, ए हो गया यहाँ पर क्या, ट्रोपोनिन। बी की हम लोग बात करें तो बी क्या हो गया, ट्रोपोमायोसिन, और सी क्या हो गया, एफ एक्टिन। एनसीईआरटी का डायग्राम है, ट्रोपोनिन, ट्रोपोमायोसिन और एफ एक्टिन। ये पहले मायोसिन दे दिया, गलत हो गया, मायोसिन तो है ही नहीं है। ट्रोपोमायोसिन दे दिया पहले पे, गलत हो गया। पहले पे क्या है, एफ एक्टिन दे दिया, गलत हो गया, एफ एक्टिन, ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन। सही देखिए, ए पर कौन है, ट्रोपोनिन, सही बात है। बी पर कौन है, ट्रोपोमायोसिन, और सी पर कौन है, एफ एक्टिन। तो सही आंसर कौन सा हो गया इसका, फोर्थ ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट पे आ जाओ।
बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, कॉकरोच के अंदर 6 टू 8 ब्लाइंड डक्ट जो पाई जाती हैं फॉरगट और मिडगट के जंक्शन पर, ध्यान रखने वाली बात है, फॉरगट और मिडगट के जंक्शन पर जो 6 टू 8 अंध नलिकाएं पाई जाती हैं उन्हें किस नाम से जाना जाता है? उन्हें हम क्या बुलाते हैं? हेपेटिक सीका बुलाते हैं, यानी कि यकृतीय सीका कह देते हैं। तो सही आंसर कौन सा हो गया? Third option. चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में दो कॉलम्स हैं, इनकी हमें मैचिंग करवानी है। बहुत ही ये भी एक आसान सा ही क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए किसकी बात हो रही है, एक तो हमें फिश दे रखी है, दो फिशेस दे रखी हैं, एक फिश जो है कार्टिलेजिनियस है, एक फिश जो है वो बोनी है, एक हमें यहाँ पर सिटुकुला यानी कि जो पैरट है उसकी फोटो दे रखी है, और एक हमें यूरोकॉर्डेटा की फोटो दे रखी है। बहुत ही आसानी के साथ हम मैचिंग करवा सकते हैं। आपको पता है कि डी यानी डी क्या है, पैरट की डायग्राम है जो किसे शो करता है, किसका मेंबर होता है, एवीज का मेंबर होता है। तो फर्स्ट पे क्या कह सकते हैं हम, या हम इसके हिसाब से मैचिंग कराएं तो डी पर हम इधर क्या लिख सकते हैं, फर्स्ट, यानी ये क्या हो गया, एवीज। फिर हमें फिश दे रखी है, ये प्रिस्टिस हो गई, ये प्रिस्टिस फिश है जिसे हम सॉ फिश भी बुलाते हैं। कौन सी फिश बुलाते हैं इसे? सॉ फिश, जो कि किसकी मेंबर है, कॉन्ड्रिक्थीज की मेंबर है, जो कि जिनमें क्या पाया जाता है, कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन पाया जाता है। तो देखिए यहां पर कॉन्ड्रिक्थीज कहां दे रखा है, थर्ड में, तो सी पर कौन आ गया, थर्ड ऑप्शन। इसी तरीके से बी किसकी मेंबर है, बोनी फिश है, ऑस्टिक्थीज की मेंबर है, कटला है ना, तो बी पर कौन आ गया, फोर्थ। और ये जो है डायग्राम वो किसका है, हमें एसिडिया यानी कि ये यूरोकॉर्डेटा का डायग्राम है। तो ए पर देखिए कौन आ जाता है हमारे सामने, सेकंड। तो सही ऑप्शन कौन सा हो गया, ए का सेकंड, बी का फोर्थ। तो देखो ए का सेकंड, ए का सेकंड, यानी कि थर्ड ऑप्शन तो हो गया गलत। ए का सेकंड, बी का फोर्थ, सी का फर्स्ट आना चाहिए। सी का क्या हो रहा है बेसिकली, ए का सेकंड, बी का फोर्थ, और सी की हम बात करें तो सी यहां पर फर्स्ट दे दिया जो कि गलत हो जाता है ये ऑप्शन भी। थर्ड ऑप्शन देखिए, ए का सेकंड, बी का फोर्थ, सी का थर्ड और डी का फर्स्ट, जो third option is the correct answer. चलिए बच्चों 139 नंबर का क्वेश्चन है, आपको कैरियोटाइप दे रखा है यानी क्रोमोसोम्स अरेंज करके दे रखे हैं और एक बच्चे का डायग्राम दे रखा है। अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ी होगी तो आप इसको आंख बंद करके आंसर को लगा सकते हैं, और फिर भी अगर आपने इसको डिटेल में पढ़ा होगा तो अगर आप ऑप्शंस देखें, मतलब कि इसके सिम्टम्स देखें, flat black heart, broad flat face, ठीक है, पाम क्रीज, ये सारे के सारे किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं, ये इशारा कर रहे हैं बेसिकली ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम की ट्राइसोमी की तरफ इशारा कर रहे हैं, जो कि कौन सी डिजीज में होता है, डाउन सिंड्रोम में होता है। कौन सी डिजीज में होता है बच्चों, डाउन सिंड्रोम में होता है। तो सही आंसर कौन सा हो जाता है इसका, फर्स्ट ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट, यहां पर फिर से हमें मैच द फॉलोइंग करना है, तो ये कुछ साइंटिस्ट के कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं, अगर हम इसे लगाएं सही तरह से तो बहुत ही आसानी के साथ हम लोग इसे सही कर सकते हैं। देखो पहला है डार्विन। डार्विन के साथ अगर हम लोग इसे लगाएं तो देखो डार्विन किसको शो करता है, डार्विन ने हमें किसके बारे में बताया, डार्विन ने हमें किसके बारे में हमें बेसिकली आंसर दिया, तो देखिए डार्विन ने हमें बताया स्पीशीज के ओरिजिन के बारे में, तो ए पर कौन आ जाएगा, R. Hugo de Vries, Hugo de Vries ने किसकी बात की थी, उत्परिवर्तन सिद्धांत की या म्यूटेशन थ्योरी की, तो डी वेरीज पे आ जाएगा पी। लुइस पाश्चर ने किसकी बात की थी, जो Schwan Schwan neck flask experiment था, जिसमें उन्होंने स्पॉन्टेनियस जनरेशन की जो थ्योरी थी उसे डिस्प्रूव किया था और बायोजेनेसिस को प्रूव किया था, तो उसमें उन्होंने किसका यूज किया था, किल्ड यीस्ट का, ठीक है, तो किल्ड यीस्ट का यानी मृत यीस्ट का यूज किया था पाश्चर ने, तो क्या आ गया यहां पर, टी। और ओपेरिन ने किसकी बात की थी, लाइफ के ओरिजिन की बात की थी हेल्डेन और ओपेरिन ने केमिकल इवोल्यूशन के द्वारा, तो यहां पर क्या आ जाएगा, क्यू। तो सही सीक्वेंस क्या हो गया, R P T Q, R P T Q. First में ही हमें हमारा सही आंसर क्या हो जाता है, मिल जाता है आर पी टी क्यू। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें हमें फोर्थ ऑप्शन को एस के हेलमिन्थीस पढ़ना है। और देखिए क्वेश्चन क्या पूछता है, सूडोसिलोमेट एनिमल ग्रुप यानी कूट गुहीय जंतु समूह की बात कर रहा है। तो देखिए गुहा की हम लोग बात करें या सिलोम की हम जब बात करते हैं तो तीन तरह के ग्रुप्स में हमने इन्हें डिवाइड किया है सिलोम के बेसिस में, एसिलोमेट्स, उसके बाद में सूडोसिलोमेट्स और फिर सिलोमेट्स, यानी कि जिनमें सिलोम पाई जाती हो, ट्रू सिलोम पाई जाती हो वो सिलोमेट्स कहलाते हैं, जिनमें सूडोसिलोम पाई जाती है वो सूडोसिलोमेट्स कहलाते हैं, और जिनमें कोई भी सिलोम नहीं पाई जाती वो एसिलोमेट्स कहलाते हैं। तो आपको जैसा पता है बच्चों की अगर हम यहां से बात करें, कहां से, पोरीफेरा से मैं बात करूं तो पोरीफेरा से लेकर के प्लेटी हेलमेंथीस तक, प्लेटी हेलमेंथीस तक, प्लेटी हेलमेंथीस तक जो सिलोम प्रेजेंट होती है वो मतलब एग्जैक्टली में देखा जाए तो सिलोम प्रेजेंट होती ही नहीं है, तभी तो इस ग्रुप को क्या कहा जाता है, ए सिलोमेट्स। क्या बोल दिया जाता है बच्चों इस ग्रुप को, ए ए सिलोमेट्स। इसके बाद में जो प्लेटी हेलमेंथीस के बाद में नेक्स्ट फाइलम जो आता है क्या कहलाता है, एस्के हेलमेंथीस, जो क्या होते हैं कॉमनली राउंड वॉर्म्स होते हैं, ठीक है, जो कॉमनली क्या होते हैं बच्चों, राउंड वॉर्म्स होते हैं। ये एनिमल्स यानी कि ये जो ग्रुप है ये क्या है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, इन एनिमल्स को हम लोग सूडो सिलोमेट्स कहते हैं। और एस के हेलमेंथीज से हम आगे चलें, जब एस के हेलमेंथीज से जब हम आगे चलें कहां तक, कॉर्डेटा तक, जितने भी फाइलम आते हैं एस के हेलमेंथीज से लेकर के कॉर्डेटा तक, वो सारे के सारे जो फाइलम्स हैं कहां पे, जैसे कि एनेलिडा, ये एनेलिडा से कॉर्डेटा तक जितने भी फाइलम्स हैं ये सारे के सारे क्या कहलाते हैं, you coelomates कहलाते हैं। ठीक है, तो अब हमसे क्वेश्चन क्या पूछा है, सूडोसिलोमेट्स एनिमल ग्रुप पूछा है। तो बहुत ही आसान से क्वेश्चन, मुझे लगता नहीं किसी का भी गलत हुआ होगा। फोर्थ ऑप्शन देखिए आप, एस के हेलमेंथीज हमें इसे देखना है, तो फोर्थ ऑप्शन में एस के हेलमेंथीज दे रखा है, इसीलिए सूडोसिलोमेट एनिमल ग्रुप कौन सा हो जाएगा बच्चों, फोर्थ जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा, यानी कि फोर्थ क्या हो जाएगा, सूडोसिलोमेट एनिमल ग्रुप हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, आंसर हो जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे हमें कुछ टिश्यूज बता रखे हैं, तो बहुत ही आसानी के साथ हम आंसर बता सकते हैं। तो देखो जो ए नंबर का टिश्यू है वो कौन सा है, साफ पता चल रहा है। ए नंबर का टिश्यू की हम बात करें तो क्या है, ये क्यूबॉइडल है। बी की हम बात करें तो क्या है, ये स्क्वैमस है। सी की हम बात करें तो सीलिएटेड भी है और साथ ही साथ में क्या है, कॉल्यूमनार भी है। ठीक है, यानी कि रोमा भी स्तंभाकार है, ये सरल शल्की है और ये क्या है, घनाकार है। तो ए पर घनाकार यानी क्यूबॉइडल, ए पर सीलिएटेड दे दिया, गलत हो गया। ए पर क्यूबॉइडल दे दिया, सही हो सकता है, बाकी के देखा जाए तो सीधा ही हमें आंसर मिल गया। ए क्यूबॉइडल, बी स्क्वैमस और सी सीलिएटेड, यानी ए घनाकार, बी शल्की और सी रोमा भी स्तंभाकार। तो सही आंसर हमें मिल जाता है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी प्लाज्मा प्रोटीन प्रतिरक्षा क्रियाविधि में सम्मिलित होती है? Which of the following plasma protein involve in defence mechanism? बहुत आसान सा क्वेश्चन है, आपको पता है बच्चों, हम यूज करते हैं आई जी जी कह दो, आई जी ए कह दो। तो ये आई जी वर्ड जो है ना, इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है इम्यूनोग्लोबिन। तो प्लाज्मा में जो ग्लोबिन प्रोटीन है वो किससे रिलेटेड है? डिफेंस मैकेनिज्म से रिलेटेड है। तो देखिए फिब्रिनोजन जो है ये क्लॉटिंग से रिलेटेड है। एल्बुमिन क्या करेगा? बेसिकली ब्लड ऑस्मोटिक प्रेशर को रेगुलेट करेगा। प्रोथ्रोम्बिन की बात करें तो क्लॉटिंग से रिलेटेड है। तो आंसर क्या बचता है हमारे सामने? ग्लोबुलिन, जो मैंने क्या बताया, इम्यूनोग्लोबुलिन हम लोग यूज करते हैं। तो सही आंसर कौन सा हो गया? Third option. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हो रही है बच्चों। Which of the following method of excretion is the most useful method for water conservation in the body? पानी को हमें कंजर्व करना हो तो हम ऐसा एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट एक्सक्रीट करेंगे जो कम से कम पानी का यूज करता हो एक्सक्रीशन के लिए। अगर अमोनिया करेंगे तो बहुत ज्यादा वाटर हमें लॉस करना पड़ेगा, यूरिया करेंगे तो बहुत थोड़ा सा कम करना पड़ेगा, ठीक है। और ऐसे ही अमोनो और अमीनो यानी अमीनो एसिड्स भी देंगे, सीक्रेट करेंगे तो भी वाटर की रिक्वायरमेंट ज्यादा होगी। तो सबसे अच्छा जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है जिसमें कम से कम वाटर वेस्ट होता है वो कौन सा है? यूरिक एसिड का सीक्रेशन और या यूरिक एसिड का एक्सक्रीशन। और यूरिक एसिड का जो एक्सक्रीशन है वो क्या कहलाता है? यूरिकोटेलिज्म। यानी इसमें किसका एक्सक्रीशन किया जाता है? यूरिक एसिड का। तो सही आंसर कौन सा हो गया? फोर्थ ऑप्शन, यानी कि यूरिक अम्ल उत्सर्ज उत्सर्जिता। नेक्स्ट, ये किसका डायग्राम है आपको पता है? इंप्लांटेशन में आपने एनसीईआरटी में यहां पर ये डायग्राम देखा भी होगा। ये किसको शो कर रहा है? ये शो कर रहा है बेटा, किसको शो कर रहा है? ये शो कर रहा है ब्लास्टोसिस्ट को। किसे शो कर रहा है? एक तरह से ये ब्लास्टोसिस्ट को शो कर रहा है, जिसमें से ये क्या है? ये बेसिकली क्या है? एम्ब्रियोनिक मास है। ये एम्ब्रियोनिक मास है जो क्या बनाएगा? पूरा एम्ब्रियो बनाएगा। और आउटर कवरिंग किसकी है? ट्रोफोब्लास्ट की। हमसे क्या पूछा है कि given below is a diagrammatic representation of an embryonic stage during development. ठीक है, which of the following statement is incorrect. हमसे क्या पूछा है कि गलत कथन का चयन कीजिए। ठीक है, दी गई भ्रूणीय परिवर्तन की अवस्था के संदर्भ में गलत कथन हमें चयन करना है। तो ऑब्वियसली देखिए, it is a solid ball of cell. ये तो कोई मतलब कि एट्थ क्लास का बच्चा भी कर देगा। ये चित्र आपको सॉलिड बॉल दिख रहा है क्या? ये बॉल जैसा दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा, कैविटी दिख रही है। कैविटी क्या है? ब्लास्टोसील है। पहला ऑप्शन ही क्या हो गया? गलत हो गया, क्योंकि अगर सॉलिड बॉल होती तो क्या बुलाते हम इसे? मोरूला बुलाते। ठीक है, सेंट्रल कैविटी है इसमें, बिल्कुल है ब्लास्टोसील। ये स्टेज ऑफ डेवलपमेंट है जिसके बाद क्या होगा? ऑब्वियसली ब्लास्टो जो फेज है उसके बाद क्या होगा? गैस्ट्रुला फेज आएगी, गैस्ट्रुलेशन होगा, तो सही बात हो गई। और ये एडवांस स्टेज है मोरूला से, बिल्कुल एडवांस स्टेज है, मोरूला के बाद ही आ रही है तो ज्यादा डेवलप स्टेज है। तो बाकी के थर्ड, सेकंड, थर्ड, फोर्थ तीनों सही है, गलत कौन सा है? पहला ही गलत है। गलत पूछा है इसलिए आंसर भी क्या हो गया? फर्स्ट ही हो गया। चलिए नेक्स्ट, ओवेरियन कॉर्टेक्स में बर्थ के समय, यानी कि बेसिकली ओवेरियन कॉर्टेक्स में बर्थ के समय हम बात करें तो ओवेरियन कॉर्टेक्स में बर्थ के समय क्या उपस्थित होगा? ओवेरियन कॉर्टेक्स आ गया, यानी ऑब्वियसली किसकी बात हो रही है यहाँ पर? बेसिकली गर्ल की बात हो रही है, गर्ल चाइल्ड की बात हो रही है। तो गर्ल चाइल्ड में आपको पता है कि जो ऊजेनेसिस की प्रोसेस है वो एम्ब्रियोनिक स्टेज में ही शुरू हो जाती है, और वो क्या हो जाता है? प्राइमरी oocyte जो है वो मियोसिस फर्स्ट में अटक जाता है, जो कि कंप्लीट कब होता है? प्यूबर्टी आने में। तो इन्फेंट जो है, इन्फेंट की ओवेरियन कॉर्टेक्स को स्टडी जब किया जाएगा तो उसमें हमें किस स्टेज में मिलेंगी फॉलिकल्स में क्या मिलेगा हमें? प्राइमरी oocyte मिलेगा, जो किस में अटका हुआ होगा? मियोसिस फर्स्ट में अटका हुआ होगा। तो ऑब्वियसली आंसर क्या जाएगा? प्राइमरी oocyte जाएगा। फर्स्ट पोलर बॉडी प्यूबर्टी पे जाके बनेगी, सेकेंडरी oocyte जो है वो मियोसिस कंप्लीट होने पे बनेगा, सेकंड पोलर बॉडी फर्टिलाइजेशन के बाद बनेगी।
ठीक है, तो सही आंसर क्या हो गया? प्राथमिक ऊसाइट, यानी primary oocyte is the correct answer. Next, अब देखिए ये बहुत ही आ, मतलब कि क्वेश्चन जो है ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है और इस तरह से जो एनसीईआरटी की लाइन पे बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं वो कई बार पूछ लिए जाते हैं। When male withdraws his penis just before ejaculation, this method is known as। जब नर अपने शिशन को स्खलन से तुरंत पहले निकाल लेता है तो इस विधि को क्या कहते हैं? पहले देखिए ये मेथड कौन सा है? ये मेथड एक नेचुरल मेथड है, ठीक है, नेचुरल मेथड है जिसे किस नाम से बताया गया है? विड्रॉल मेथड भी हम इसे कह सकते हैं या कॉइटस इंटरप्टस भी कहते हैं, निष्कासन या अंतरित मैथुन के नाम से इसे जाना जाता है। लैक्टेशन एमनोरिया मेथड का मतलब क्या हो गया कि जब फीमेल है, जब अपने बच्चे को दूध पिलाएगी सिक्स्थ मंथ तक जो हम कंसिडर करते हैं, तो उस दौरान उसकी मेंस्ट्रुअल साइकिल सस्पेंड रहेगी, तो उस दौरान फर्टिलाइजेशन होने के चांसेस नहीं रहेंगे क्योंकि उस दौरान ओव्यूलेशन ही नहीं रहेगा। ये मेथड जो है वो थोड़ा सा रिस्की मेथड है क्योंकि इसमें चांसेस हो सकते हैं किसके, फर्टिलाइजेशन के, बट हमें इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आंसर लगाना हो तो हमारा सही आंसर कौन सा हो जाएगा? Third option is the correct answer. Next देखिए बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, मेंडल ने प्रभाविता का नियम तथा पृथक्करण का नियम निम्न में से किसके आधार पर प्रतिपादित किया? यानी कि डोमिनेंस का लॉ और सेग्रीगेशन का लॉ किसके रिजल्ट पर बेस्ड था? किसके रिजल्ट पर बेस्ड था? मोनोहाइब्रिड के रिजल्ट पर बेस्ड था। डाई हाइब्रिड के रिजल्ट पर कौन सा लॉ बेस्ड था? इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का जो लॉ था वो किसके रिजल्ट पर बेस्ड था? डाई हाइब्रिड के रिजल्ट पर बेस्ड था। तो क्लियरली अगर पूछा जाए तो ये आपको नॉलेज होनी चाहिए कि मोनोहाइब्रिड क्रॉसेस जो हैं उसके बेसिस पर मेंडल ने कौन सा लॉ दिया था? लॉ ऑफ डोमिनेंस दिया था और लॉ ऑफ सेग्रीगेशन दिया था। इसीलिए आंसर जो है वो कौन सा जाएगा हमारा? First option is the correct answer. अगर ऐसे पूछ लेता कि ये लॉ किस पर लगेगा तो मोनोहाइब्रिड में भी लगता है, कोई भी क्रॉसेस हो ये लॉ सभी में लगेंगे, बट जिन पर ये बेस था वो कौन सी हमारी क्रॉस थी? मोनोहाइब्रिड थी। ठीक है, नेक्स्ट, ये बेटा सीधा आपको पता है हार्डी वेनबर्ग प्रिंसिपल जहां हमें दे रखा है वहां पर बात की है कि सिंगल स्टेप में जो क्या होता है, लार्ज म्यूटेशन होता है, जिसके कारण बेसिकली जो है स्पीशीज के ओरिजिन में फर्क आता है, जिसमें नई स्पीशीज ओरिजिनेट होती हैं, वो क्या प्रोसेस कहलाता है, किस नाम से जाना जाता है, उसे साफ तौर पर क्या कहा गया, साल्टेशन कहा गया। क्या बोला जाता है उसे? सॉल्टेशन। तो फोर्थ ऑप्शन में हमें सॉल्टेशन मिल गया, यानी कि विशाल उत्परिवर्तन का बड़ा कदम। एनसीईआरटी की लाइन है ये, तो किसी का गलत नहीं हुआ होगा। <coughs> Genetic recombination, drift, random mating, ये तो फिर हार्डी वेनबर्ग को प्रभावित करने वाले कारक जो है उनसे रिलेटेड हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, आसान सा question, pneumonia is caused due to, यानी कि निमोनिया किसके कारण होता है? तो निमोनिया क्या है? एक डिजीज है, ठीक है, जो किसके कारण हो सकती है? स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी, एक बैक्टीरियल डिजीज है, तो स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी जो है बैक्टीरिया वो भी निमोनिया कॉज कर सकता है। हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा वो भी निमोनिया कॉज कर सकता है, पर माइकोबैक्टीरियम कॉलेरी जो है वो कॉलेरा कॉज करता है। तो हमें सही आंसर कहां मिला? फर्स्ट ऑप्शन और सेकंड ऑप्शन दोनों की दोनों क्या है? सही आंसर है। निमोनिया एक जनरल कंडीशन है जिसमें फ्लूइड हमारे लंग्स में क्या हो जाता है? इकट्ठा हो जाता है। तो सही आंसर कौन सा हो गया इसका बच्चों? इसका सही आंसर हो गया हमारा फोर्थ ऑप्शन, यानी कि बोथ वन एंड टू। तो ये हमारे यहाँ पर क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। उम्मीद है कि आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। ठीक है बच्चों, thank you.